हाय एवरीवन, हेलो बच्चा पार्टी, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to another class. आज है हमारा डे टू क्रैश कोर्स का बच्चों, आज है डे नंबर टू और आज हम लोग थर्मल physics को कंटिन्यू करेंगे। थर्मल physics का अगला चैप्टर आज होने वाला है, नया चैप्टर आज होने वाला है, फ्रेश चैप्टर है जिसका नाम है बच्चों हीट ट्रांसफ़र। ठीक है, आज का सेशन बहुत ज़रूरी है आपके लिए कि आप इसको लास्ट तक देखें। रीज़न क्या है बच्चों, ये जो हीट ट्रांसफ़र है ना, यहाँ पे ऐसे ऐसे टॉपिक्स हैं जहाँ से हर साल क्वेश्चन आता है। जैसे कि यहाँ पे एक टॉपिक है कंडक्शन का, कंडक्शन के अलावा यहाँ पे रेडिएशन है, रेडिएशन में आपका वीन्स लॉ है, वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ है। उसके बाद लास्ट में जो है न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग है, है ना, न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग है। तो आप देखेंगे तो सारे टॉपिक्स आपने सुन रखे होंगे कि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और यहाँ से क्वेश्चंस लगभग हर साल बनते हैं। आज जो हम लोग अभी डेढ़ घंटे में पढ़ेंगे बेटा, वो आप मान के चलिए कि आपको एक क्वेश्चन डेफिनेटली दिलाएगा कम से कम in your NEET exam. One question is पक्का from this session, that is a guarantee. यानी कि आज डेढ़ घंटे में आप अपने चार मार्क्स की तैयारी करके जाएंगे यहाँ से। ठीक है, तो हाउस द जोश बच्चों, जोश हाई है कि नहीं है? जोश बहुत हाई होना चाहिए, बहुत मज़ा आने वाला है। पूरी फील के साथ आपको पढ़ाऊंगा। कल का चैप्टर इतना फील वाला नहीं था, कल का chapter was more of a formula based chapter, है ना। लेकिन आज जो होगा उसमें बहुत कुछ आपको फील भी कराया जाएगा, बहुत कुछ आपको थ्योरी भी पढ़ाई जाएगी, बहुत कुछ आपको जो है ना विजुअलाइज करवाया जाएगा, जिससे आप और अच्छे से इस चैप्टर को समझ पाओगे। मैं ये चेक करना भूल गया कि मैं लाइव आया हूँ या नहीं आ पाया हूँ, एक बार जल्दी से चेक कर लेते हैं। यस I am live, है ना। चलिए I am live. आइए बेटा शुरू करें फिर चैप्टर को। आज क्लास डेढ़ बजे क्यों हो रही है, पहले क्यों हो रही है? आज क्लास पहले इसलिए हो रही है क्योंकि हमें एक मीटिंग में जाना है, अनअकैडमी मीटिंग में, और वो शाम को है बेटा, जिसके लिए ज़रूरी था कि क्लास को या तो पहले रखा जाए या तो आज से पोस्टपोन करके कल रखा जाए। तो मैंने पोस्टपोन करना सही नहीं समझा, आपका फ्लो बना हुआ है तो फ्लो बना रहना चाहिए, और इसीलिए मैंने क्लास को रखा और अभी रखा है, है ना। डेढ़ बजे आपकी क्लास को मैंने रखा है बच्चों। ठीक है, तो आवाज़ क्लियर आ रही है, है ना, दिखाई दे रहा हूँ, सुनाई दे रहा हूँ, सब कुछ बढ़िया चल रहा है बच्चों। तो आइए शुरू करते हैं क्लास को और पढ़ते हैं हम लोग हीट ट्रांसफ़र। ठीक है, सबसे पहले बेटा हीट ट्रांसफर में हम लोग पढ़ेंगे modes of heat transfer. Different different types of modes होते हैं हीट ट्रांसफर के लिए। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हीट को एक जगह से दूसरी जगह पे जाना है तो उसके अलग-अलग मोड हैं, अलग-अलग तरीके हैं ले जाने के, ठीक है। अलग-अलग मोड हैं या फिर अलग-अलग तरीके हैं उसको ले जाने के। वो तीन मोड कौन-कौन से हैं ये मैं आपको सिखाऊंगा चाय बना के, है ना। तो आइए चाय बनाते हैं और चाय बनाते हुए सीखते हैं कि ये तीन अलग-अलग मोड कौन-कौन से हैं जिससे कि हीट ट्रांसफ़र होता है, जिससे कि हीट ट्रांसफ़र टेक्स प्लेस, ठीक है। देखिए ये चाय की केतली चढ़ी हुई है यहाँ पे, है ना, गर्मा-गर्म चाय बेटा आपके लिए तैयार हो रही है, ठीक है। यहाँ से आप देखेंगे तो हीटिंग कॉइल्स लगे हुए हैं। अब सर्दियों का मौसम है, हम लोग कई बार करते हैं ना कि यहाँ से जो फ्लेम निकल रहा है या फिर जो हीट निकल रही है तो पास में जाके ऐसे हाथ सेकने लग जाते हैं दूर से ही, टच थोड़ी ना करते हैं उसको। ऐसा थोड़ी है कि आप आग को ऐसे छूने लग जाते हो, नहीं ना, ऐसे हीटिंग कॉइल को छूने तो नहीं लग जाते हैं आप। अगर थोड़ी सी गर्मी चाहिए तो दूर जाके ऐसे खड़े हो जाते हो, थोड़ा दूर ऐसे हाथ वाथ सेक लेते हो, क्योंकि हाथ गर्म हो गए तो पूरी बॉडी वार्म हो जाती है ना। ये मोड है बेटा रेडिएशन, इसको किसी मीडियम की आवश्यकता नहीं है। अगर यहाँ पे वैक्यूम भी होता और तुम ऐसे हाथ सेकते तो तुमको हाथों में बढ़िया सी गर्मी मिल जाती। This is called radiation, it requires no medium, ठीक है। रेडिएशन के लिए अभी मैं आपको नोट्स भी दे दूंगा, नोट्स हैं यहाँ पे सारा का सारा, ठीक है। It requires no medium, radiation को किसी भी मीडियम की आवश्यकता नहीं है। किस स्पीड से आता है रेडिएशन? ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्म में आता है, यानी कि जैसे सनलाइट होती है ना, सन से अर्थ में पहुंच गई, बीच में कई जगह मीडियम है ही नहीं, बट फिर भी तो आप तक पहुंच रही है ना लाइट, है ना। सनलाइट आखिर सन से अर्थ तक आपके पास आ रही है, बीच में कई जगह मीडियम है भी नहीं, वैक्यूम है, बट फिर भी आप तक पहुंच पा रही है बेटा। तो इसकी स्पीड होती है थ्री इंटू टेन की पावर में eight metre per second, three into ten की पावर में एट मीटर पर सेकेंड, यानी कि जिस स्पीड से लाइट चलती है, जिस स्पीड से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव चलती है बेटा, उसी स्पीड से चलता है हमारा रेडिएशन, ठीक है। तो रेडिएशन मतलब हम जाके ऐसे खड़े हो गए, हमने आग ताप लिया, है ना, आग सेक लिया, दैट इज कॉल्ड रेडिएशन, ठीक है। अब समझते हैं कंडक्शन। हुआ क्या, ये जो चाय जिसमें बन रही थी वो जो बर्तन है वो गर्म हो गया धीरे धीरे, है ना। मान लो हैंडल में वो जो बैकेलाइट लगा होता है, पीवीसी मटेरियल, वो नहीं लगा हुआ है, टूट गया, कई बार टूट जाता है ना, प्लास्टिक नहीं लगा हुआ है, ये मान लो आयरन रॉड ही है ये हैंडल भी, तो रॉड भी गर्म हो जाएगा।
अब आपकी चाय बन गई, आप एक्साइटमेंट में आए और आपने रॉड को ऐसे पकड़ लिया, तो जीवन के मजे आएंगे क्या बेटा आपको? बिल्कुल। कोई प्लास्टिक का उसमें कवर नहीं लगा हुआ है, कुछ नहीं है, चाय बहुत देर से बन रही है, आपने उसको छुआ, यहाँ पे आपने डायरेक्टली किसी चीज को छुआ और एनर्जी आप तक आई, इसको बोलते हैं कंडक्शन। यहाँ पे डायरेक्ट कांटेक्ट होता है। देखिए मीडियम नहीं चाहिए था रेडिएशन में, तो रेडिएशन में डायरेक्ट कांटेक्ट की जरूरत नहीं थी, दूर से भी आप तक हीट पहुंच जाती है ना, दूर से आप सेकते आप तक हीट पहुंच जाती। लेकिन कंडक्शन में आपको छूना पड़ेगा, पकड़ना पड़ेगा। ये देख रहे हैं आपने इसको पकड़ लिया जाके, तो डायरेक्ट फिजिकल कांटेक्ट हुआ बेटा, तो इसको बोलते हैं हम लोग कंडक्शन हो रहा है। डायरेक्ट फिजिकल कांटेक्ट अगर हो रहा है तो उसको बोलते हैं कि कंडक्शन हो रहा है, ठीक है। अब आते हैं तीसरे में। आपने देखा होगा जब चाय आप बनाते हैं तो चाय थोड़ी देर बाद उबलने लग जाती है, जिसको हम लोग बोलते हैं बेटा बॉइलिंग, है ना। तो बॉइलिंग में क्या होता है, नीचे के हॉट मॉलिक्यूल्स ऊपर जाते हैं और ऊपर के कोल्ड मॉलिक्यूल्स नीचे आते हैं। नीचे जो है ना, बर्तन के नीचे हॉट मॉलिक्यूल्स होते हैं क्योंकि वहां पे गर्मी ज्यादा आ रही है, है ना, हाई गर्मी। तो ये हॉट मॉलिक्यूल्स कम डेंसिटी की वजह से ऊपर चले जाते हैं और जो कोल्ड मॉलिक्यूल्स हैं वो नीचे आ जाते हैं। तो एक कन्वेक्शन करंट सा बन जाता है कि मॉलिक्यूल्स ऊपर जा रहे हैं, नीचे आ रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, नीचे आ रहे हैं। देखा कभी चाय उबलते हुए मॉलिक्यूल्स नीचे से बबल्स उठते नहीं ऊपर की तरफ, बबल्स उठ के ऊपर आते हैं बेटा, इसको कहा जाता है कन्वेक्शन। ये जनरली फ्लूइड्स में होता है, लिक्विड्स में, गैसेस में। तो ड्यू टू डेंसिटी डिफरेंस जो ये कन्वेक्शन करंट फॉर्म हो जाता है, लाइटर मॉलिक्यूल्स का ऊपर आना, हैवियर मॉलिक्यूल्स का नीचे सेटल होना, तो एक कन्वेक्शन करंट बन जाता है, ठीक है, डेंसिटी डिफरेंस की वजह से। This is called convection mode of heat transfer. तो कंडक्शन में आपने डायरेक्टली छू लिया, जरा जरा touch me touch me touch me कर दिया। रेडिएशन में आप दूर से ही ऐसे आग सेक लेते हैं, ठीक है। और कन्वेक्शन तो लिक्विड में होता है, यानी कि फ्लूइड में होता है, गैसेस में भी हो सकता है, गैसेस आल्सो is fluid. तो फ्लूइड में होता है और फ्लूइड ऐसे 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 फ्लो करता जाता है और हीट को ट्रांसफर कराता जाता है। कन्वेक्शन का एक और एग्जांपल दूं आपको। गर्मा गर्म खाना मिला, गाजर का हलवा सर्दी के टाइम पे, आय हाय खूब गर्म है एकदम, ठीक है। आपने चम्मच से उठाया, आप खा नहीं पा रहे हो। हम क्या करते हैं कई बार फूंक मारते हैं, मारना नहीं चाहिए, बहुत सारे बैक्टीरिया जाके ट्रांसफर हो जाते हैं खाने में हमारे, बट फिर भी हमें तो आदत है, है ना, फूंक मारते हैं बेटा। तो फूंक मारा तो फ्लूइड गया, फ्लूइड गया, गैसेस गए और उसने हीट ट्रांसफर करवा दिया। गाजर का हलवा से हीट निकाला और लेके गायब। तो इसको बोलेंगे कन्वेक्शन हो रहा है, क्योंकि fluid is taking the heat, है ना, फ्लूइड जा रहा है और फ्लो करते करते वो हीट को लेके चला गया। तो कन्वेक्शन में फ्लो होता है। कौन फ्लो होगा? फ्लूइड ही तो फ्लो हो सकता है, सॉलिड तो फ्लो होगा नहीं, है ना। तो फ्लूइड का फ्लो होता है कन्वेक्शन में। तो एक चाय की केतली से मैंने आपको तीनों चीजें समझा दी। रेडिएशन मतलब दूर से आपने आग ले ली, ठीक है, रेडिएशन हो गया।
कंडक्शन यानी कि आपने जरा जरा touch me touch me touch me कर दिया, छू दिया, पकड़ लिया, तो डायरेक्ट हीट आप तक पहुंच गई, तो कंडक्शन हो गया। कन्वेक्शन यानी कि ऐसे ऐसे फ्लूइड का ट्रांसफर है ना, फ्लूइड का ट्रांसफर और उसकी वजह से हीट का ट्रांसफर। मजा आया? यस, तीनों मोड्स क्लियर हैं तो एक बार जल्दी से दिल बना दीजिए, आगे बढ़ जाते हैं। अच्छा, गुलाब जामुन कोई कह रहा है, भूख लग गई ना तुम्हें? हाँ। अब बेटा हमारे सिलेबस में सिर्फ और सिर्फ कंडक्शन है और रेडिएशन है, कन्वेक्शन नहीं है। कन्वेक्शन हमारे सिलेबस में नहीं है। ये नोट्स मैं आपको दे रहा हूं, आप बाद में पढ़ लीजिएगा। जैसे कंडक्शन है तो energy transfer by direct contact है ना, रेडिएशन है तो energy transfer by electromagnetic wave, microwave, infrared, all objects radiate energy, है ना। तो ये सब आप आराम से आराम से बाद में पढ़ लीजिएगा। चाहिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहाँ से क्वेश्चंस आ सकते हैं थ्योरेटिकल, तो एक बार बस इनको पढ़ लेना है, बाकी मैंने आपको सारा समझा दिया है, समझा दिया है, बस एक बार रीडिंग मारने का मन करे तो यहाँ से आप पढ़ लीजिएगा। देखिए डेंसिटी डिफरेंस की वजह से होता है, movement of particles occurs in gases and liquids, तो सारा अपना पॉइंट क्लियर है, मैंने सब कुछ समझा दिया है। बट अगर आपको नोट्स चाहिए तो ये सिर्फ आपका नोट्स हो गया, स्क्रीनशॉट ले लो, बाद में आराम से पढ़ लेना, ठीक है बेटे। यस, आज बहुत सारे बच्चों को क्लास की टाइमिंग के बारे में पता नहीं होगा, हो सके तो एक बार जल्दी से टेलीग्राम में, व्हाट्सएप में, जहां भी हो सके आप लिंक भेज दीजिए, क्योंकि बच्चे अभी चार बजे के इंतजार में बैठे हैं बहुत सारे, उनको लग रहा है चार बजे क्लास होगी। हालांकि मैंने टेलीग्राम में डाल दिया है कि क्लास होगी डेढ़ बजे, है ना, आज के लिए है ऐसा। आइए बेटा आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है अपना लॉ ऑफ कंडक्शन। देखो लॉ ऑफ कंडक्शन क्या कहता है। लॉ ऑफ कंडक्शन कहता है कि मान लीजिए आपके पास कोई स्लैब है, ठीक है, ये स्लैब किसी भी मटेरियल का हो सकता है, आयरन का हो सकता है, एक कंक्रीट की दीवार हो सकती है, एनीथिंग, ठीक है, ग्लास हो सकता है, ग्लास का स्लैब आपने पढ़ा ही है ऑप्टिक्स में, इट कैन बी एनीथिंग, ठीक है बेटा। ये मान लो स्लैब है, मान लो यहां से ऐसे हीट एंटर करती है, यहां से हीट आ रही है, हाई गर्मी है ना, हीट। तो जो हीट अंदर आ रही है उसको हम लोग बोलते हैं हीट पर यूनिट टाइम, इसको बोला जाता है बेटा हीट करंट। क्या बोलते हैं? हीट अपॉन टाइम को heat current. Sir current word क्यों यूज किया बेटा? आपने इलेक्ट्रिक करंट पढ़ा है ना, इलेक्ट्रिक करंट क्या होता था? चार्ज अपॉन टाइम, है कि नहीं? Charge divided by time. तो करंट तब यूज करते हैं जब पर यूनिट टाइम आ जाता है। तो इलेक्ट्रिक करंट में charge upon time, heat current में हीट अपॉन टाइम। हीट यहां से बेटा एंटर किया, ठीक है। मान लीजिए यहां का टेम्परेचर है टी वन और यहां का टेम्परेचर है टी टू।
ऐसा मान लेते हैं बेटा कि T1 greater than T2 है, इधर का टेम्परेचर ज़्यादा है, इधर का टेम्परेचर कम है, तो बताइए तो हीट कहाँ से कहाँ ट्रांसफर होगा? हीट हमेशा ट्रांसफर होता है हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ। तो देखो यहाँ पे हाई टेम्परेचर है T1, यहाँ पे लो टेम्परेचर है T2, तो हीट जाएगा इधर, यानी कि Q by T heat transfer होगा इधर, हायर से लोअर, है ना, हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर। ऐसे ही तो दीवारों से हीट अपने घर में आ जाती है। अभी देखो सर्दी का एग्जाम्पल बहुत ले लिया हमने, थोड़ा गर्मियों का एग्जाम्पल लेते हैं। मान लो यहाँ पे सनलाइट है, है ना, बाहर सूरज है, सनलाइट है, बहुत तेज सनलाइट आपके दीवार के बाहर वाले हिस्से पे गिर रही है। मान लो ये दीवार का बाहर वाला हिस्सा है, घर के बाहर वाला हिस्सा, तो वो हीट होते होते दीवार से होते होते घर के अंदर तक आ जाती है बेटा। ये घर के अंदर वाला हिस्सा हो गया, दीवार की मोटाई है कुछ, है ना, दीवार की मोटाई आप एल ले लीजिए, ठीक है। तो हीट बाहर से होते हुए अंदर तक आ जाती है और अंदर आपको महसूस होती है हाय गर्मी, होता है ना, फिर ऐसे नाचने लग जाते हो ना हाय गर्मी करके, नहीं नाचते? चलो एनीवेज जो भी है, बट हाँ गर्मी बाहर से अंदर आ जाती है। तो वैसे ही स्लैब में हीट एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक पहुंच सकती है। लॉ ऑफ कंडक्शन कहता है कि अगर इस स्लैब का एरिया ए है और इसकी थर्मल कंडक्टिविटी के है, थर्मल कंडक्टिविटी के डेफिनेशन मैं आपको बताऊंगा अभी। थर्मल कंडक्टिविटी के है, लेंथ एल है, एरिया ए है, तो जो Q by T है यानी कि हीट ट्रांसफर का rate, rate of heat transfer बेटा, इसका फॉर्मूला होता है K A T one minus T two divided by L. K क्या है? एक कांस्टेंट है जिसको कहते हैं थर्मल कंडक्टिविटी। ए क्या है? एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है। टी वन क्या है? Higher temperature. T to क्या है बेटा? Lower temperature. एल क्या है सर? यहां से यहां तक की दूरी है एल, ठीक है। तो K A T one minus T two divided by L. Sir इसको याद कैसे रखें बेटा? आपको कैटरीना क्यूट लगती है क्या? वैसे अब उनकी शादी हो चुकी है विकी कौशल जी के साथ, तो फिर भी क्यूट तो लग ही सकती है, उसमें क्या है, उसमें क्या गलत है, है ना। तो इसका शॉर्ट ट्रिक है याद करने का, Q T, Q T, Q by T यानी क्यू टी, और यहां देखो कैटरीना, के ए टी है ना, क्यू टी कैटरीना, है ना, बढ़िया है ना, बढ़िया है ना short trick, Q T Katrina.
आप बोलेंगे सर नीचे एल का तो कोई शॉर्ट ट्रिक बना नहीं, तो इसीलिए कैटरीना ने विकी कौशल से शादी कर ली है ताकि कौशल का एल आ जाए यहाँ पे। तो क्यूटी कैटरीना विकी कौशल, ठीक है, कौशल का एल यहाँ पे नीचे आ गया। तो ऐसे आप इस फॉर्मूले को याद कर सकते हैं, क्यूटी कैटरीना अपॉन कौशल, ठीक है, क्यूटी कैटरीना अपॉन कौशल, कौशल का एल नीचे है। बढ़िया शॉर्ट ट्रिक बन गई एकदम, है ना, न्यूमोनिक बन गया, याद रह जाएगा। यस, चलो बहुत बढ़िया, गुड जॉब। आ जाओ एक क्वेश्चन करवाता हूँ, आ जाओ एक क्वेश्चन करवाता हूँ, आ जाओ। मान लो बेटा यहाँ का टेम्परेचर है 150 डिग्री सेल्सियस, यहाँ का टेम्परेचर है 50 डिग्री सेल्सियस। अभी के में आएंगे, ठीक है ना, के की वैल्यू है 2। अभी यूनिट यूनिट देखेंगे के का, के का क्या यूनिट होता है, क्या डेफिनेशन होता है, सब देखेंगे, ठीक है। के की यूनिट है 2। एरिया जो है इसका वो है 1 मीटर स्क्वायर, और जो लेंथ है ना बच्चों, लेंथ वो है 2 मीटर। बताओ क्यूटी की वैल्यू कितनी है, कितना हीट ट्रांसफर होगा, क्यू बाई टी कितना होगा। तो क्या फॉर्मूला है, क्यू बाई टी बराबर कैटरीना यानी कि K A T one minus T two divided by L, है ना बच्चों, यही फॉर्मूला है। लगाओ फॉर्मूला, क्यू टी बराबर के की जगह पे कितना रखोगे, के की जगह पे सर 2 रखेंगे, ए की जगह पे कितना रखोगे, ए की जगह पे सर 1 रखेंगे, T one minus T two को क्या रखोगे, वन फिफ्टी माइनस फिफ्टी कितना हो जाएगा बेटा, 100 हो जाएगा। डिवाइडेड बाई लेंथ कितना करेंगे तो 2 कर लेंगे। 2 ने 2 को मारा है ना, तो क्यूटी की वैल्यू आ गई 100 वॉट. वॉट कैसे सर, वॉट कैसे, वॉट कैसे, वॉट कैसे, वॉट कैसे, वॉट ऐसे कि देखो ये क्यू है, इसका यूनिट होता है जूल, है ना, हीट की यूनिट होती है जूल, ऐसा यूनिट। और टाइम है तो टाइम का होता है सेकंड, तो ये जूल पर सेकंड हुआ, और जूल पर सेकंड को ही वॉट कहते हैं। जूल अपॉन सेकंड यानी कि जूल पर सेकंड को प्यार से वॉट कहते हैं, है ना, जूल पर सेकंड को प्यार से वॉट कहते हैं। 100 watt is the answer. Done बेटा, कर लोगे ऐसा सवाल, है ना। चलो बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। एक सवाल आया, ये प्रीवियस ईयर का सवाल है, देखिए क्या कह रहा है। Two ends of a metal rod, एक मेटल रॉड ले लिया इन्होंने, इसके दोनों एंड्स मेंटेन्ड हैं 100 और 110 में। यहाँ पे 100 है मान लो, यहाँ पे 110 है मान लो। तो जो रेट ऑफ हीट ट्रांसफर आता है, रेट ऑफ हीट ट्रांसफर यानी कि क्यू टी, वो है 4 जूल पर सेकेंड।
ठीक, अब बोल रहा है the ends are maintained at 200 and 210। अगर यहाँ पे 200 होता और यहाँ पे 210 होता तो क्यूटी की वैल्यू कितनी होती? बाकी सब सेम रखना है, के को सेम रखना है, ए को सेम रखना है, लेंथ को सेम रखना है, बस टेम्परेचर्स चेंज हुए हैं। तो बताइए तो बेटा कितनी वैल्यू हो जाती? सी, सी कह रहे हो आप लोग, मतलब सेम रहता, चेंज नहीं होगा बेटा। सही कह रहे हो, ये चेंज नहीं होता। पता है क्यों? कई बच्चे सोचते हैं ऐसा कि सर 100 का 200 हो गया ना, डबल हो गया ना, 21 दिन में पैसे डबल हो गए तो अपना हीट ट्रांसफर भी डबल हो जाएगा, ऐसा सोचने लग जाते हैं कई बच्चे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है बेटा। देखो फॉर्मूला क्या है, क्यूटी कैटरीना का फॉर्मूला क्या है? क्यूटी बराबर K A T one minus T two upon L. आप सोचिए तो के तो चेंज हो नहीं रहा, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे, एरिया भी चेंज नहीं हो रहा, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेंथ भी चेंज नहीं हो रहा, कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है तो सिर्फ T one minus T two से। तो एक बात बताओ, ऊपर वाले में T one minus T two कितना? 110 माइनस 100 यानी कि 10। T one minus T two इतना ही तो आएगा बेटा, T one minus T two दस ही तो आएगा। और मजे की बात यह है कि दूसरे वाले में भी T one minus T two अगर आप निकालेंगे तो आएगा 210 माइनस 200। अरे ससुरा यहां भी 10 है, टेम्परेचर डिफरेंस यहां भी 10 है, टेम्परेचर डिफरेंस यहां भी 10 है। तो यार जब दोनों जगह टेम्परेचर डिफरेंस सेम है, के सेम है, ए सेम है, एल सेम है, तो हीट ट्रांसफर भी तो सेम ही होगा। तो इसीलिए आंसर है 4 जूल। यहां पे तो तुम ऐसा भी कर सकते हो कि इसी क्वेश्चन में ऐसा कर लो कि एक टेम्परेचर आपने 110 और 100 रखा है ना, दूसरा टेम्परेचर आप ऐसा कर लो, यहाँ पे लिख दो 3775 और यहाँ पे लिख दो 3765, तो भी 4 जूल ही आएगा। पता है क्यों? क्योंकि difference in temperature is still 10। देख रहे हो, this minus this, still the difference is 10। ठीक है, आप इसको ऐसा भी कर सकते हैं कि यहाँ का टेम्परेचर आप लिख दीजिए सुनीता प्लस 10 और यहाँ का टेम्परेचर आप लिख दीजिए सिर्फ सुनीता। अब दोनों का आप घटाइए, सुनीता सुनीता कैंसिल, बचेगा कितना? 10। तो मैं सुनीता से बस ये समझाना चाह रहा हूं कि भाई डिफरेंस अगर बराबर है ना, 10 का ही है ना, तो हीट ट्रांसफर बराबर ही आएगा। ठीक है ना, टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आइए आगे बढ़ते हैं बेटा।
कुछ बच्चों का ये क्वेश्चन आया अभी चैट बॉक्स में, मैंने देखा चैट बॉक्स में ऐसे तिरछी निगाह से देख लेता हूँ, कुछ बच्चों का आंसर आया कि सर ये तो डिग्री सेल्सियस में था, ये भी डिग्री सेल्सियस में था, आपने दोनों को सीधा डिग्री सेल्सियस में ही घटा दिया, जबकि वैल्यू तो केल्विन में रखी जाती है, जबकि वैल्यू तो केल्विन में रखी जाती है। तो बेटा मैं आपको बता दूं, जब आप डिफरेंस कैलकुलेट करते हो ना, डिफरेंस ऑफ टू टेम्परेचर्स, तो चाहे डिग्री सेल्सियस में रख के डिफरेंस निकालो, चाहे आप केल्विन में रख के डिफरेंस निकालो, डिफरेंस हमेशा बराबर आता है। देखो डिग्री सेल्सियस में घटा दोगे तो 150 माइनस 50 100 आया, जो मैंने यहाँ पे रखा है। केल्विन के लिए क्या करते आप, इसमें भी 273 ऐड करते, इसमें भी 273 ऐड करते, फिर दोनों को घटाते, तो बात तो वही पड़ जाती ना, 273 273 दोनों में से माइनस हो जाता, बात तो 100 ही आता बेटा। इसको करो ना 273 ऐड, तो ये बनेगा 3, यहाँ पे बनेगा 7 और 5 12 का 2, 1 हो गया हासिल, है ना, 2 और 1 3 और 1 4, ये 423 बन रहा है। यहाँ पे भी आप ऐड करो तो ये हो जाएगा 3, 7 और 5 12 का 2, हाथ में आया 1, 323, 423 केल्विन, 323 केल्विन, घटाओ कितना आएगा 100 केल्विन। हा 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 हा। तो इसीलिए जब डिफरेंस निकाला जाता है तो चाहे डिग्री सेल्सियस हो चाहे केल्विन हो, फर्क नहीं पड़ता, डिफरेंस की वैल्यू उतनी ही आएगी जितना डिग्री सेल्सियस में आ रही है, जितना केल्विन में आना चाहिए, सेम वैल्यू आती है। इसीलिए मैंने सीधा सीधा दोनों को घटा दिया है ना, सीधा सीधा डिग्री सेल्सियस में ही दोनों को घटा दिया। ठीक है बेटा, चलिए अब आते हैं थोड़ा सा के के बारे में हल्का फुल्का डिस्कशन करते हैं। देखो बेटा, के अगर ज्यादा हुआ, मान लो अगर ज्यादा हुआ तो ये क्यूटी की वैल्यू बढ़ जाएगी, करेक्ट, यानी कि हीट ट्रांसफर का रेट बढ़ जाएगा, तेजी से हीट ट्रांसफर होगा, जक से हीट ट्रांसफर होगा। और अगर के कम हुआ तो हीट ट्रांसफर धीरे धीरे होगा, के जो है अगर कम हुआ तो हीट ट्रांसफर धीरे धीरे होगा। तो K that is called thermal conductivity, ये बताता है कि किस रेट पे हीट ट्रांसफर होगा। ये रेट ऑफ एच टी यानी कि हीट ट्रांसफर बताता है। के अगर ज्यादा होगा ना तो हीट ट्रांसफर ज्यादा, के अगर कम होगा ना तो हीट ट्रांसफर कम। अब इसका मैं तुमको एग्जाम्पल देता हूं, एक गर्मी का अपन एग्जाम्पल लेते हैं। गर्मी के दिनों में मान लीजिए आप किसी के साथ पार्क में चले गए। कहाँ चले गए बेटा? पार्क में। अच्छा सर, पार्क में गए। पार्क में गए ना बेटा, तो वहां पे ना दो बेंच लगे हुए थे ऐसे करके, ऐसे करके जो है दो बेंच लगे हुए थे। आप पार्क में तो मजे करने गए थे, है ना, मतलब घूमने गए थे यार। ये बेंच बना हुआ था वुड का, इसमें पूरा लकड़ी लगी हुई थी, लकड़ी हर जगह लकड़ी लकड़ी लकड़ी। मैं लकड़ी बोल रहा हूँ, लकड़ी है ना, हाँ, तो कुछ लोग लड़की सुन रहे हैं बेकार में, मैं लकड़ी बोल रहा हूँ भाई, लकड़ी की बेंच है। इसमें दूसरे वाले में मेटल का है बेंच, ये मेटल का है बेटा। दो बेंच हैं, एक वुड का है एक मेटल का है। यहाँ पे बढ़िया सनलाइट आ रही है, एकदम मस्त गर्मी का दिन है, ठीक है, मार्च अप्रैल का महीना है। खूब सारी सनलाइट इस पे भी गिर रही है, खूब सारी सनलाइट इस पे भी गिर रही है, ठीक है, दोनों में बराबर बराबर। ऐसा सूरज ऐसा भेदभाव नहीं कर रहा कि वुड को ज़्यादा सनलाइट भेजेगा और मेटल को कम सनलाइट भेजेगा, या फिर मेटल को ज़्यादा और वुड को कम, ऐसा नहीं है, दोनों को बराबर बराबर सनलाइट मिल रही है। बताइए किस में बैठना आप पसंद करेंगे, बताइए। किसी में नहीं is not the option, right, कहीं ना कहीं बैठना है। किसमें बैठना पसंद करोगे बेटा? गर्मी के दिनों में अगर मेटल वाले बेंच पे आप बैठ गए तो उसके बाद आप कहीं बैठने के लायक थोड़े देर के लिए तो नहीं रहेंगे, थोड़ी देर के लिए तो नहीं रहेंगे, बॉम्ब डिगी बॉम्ब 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 हो जाएगा, ठीक है ना, गाना सुना है ना, वही हो जाएगा तुम्हारे साथ, ठीक है, फिर तुम कहीं बैठने लायक नहीं रहोगे थोड़े टाइम के लिए। तो यार एक बात बताओ, दोनों को तो बराबर बराबर हीट मिल रही थी, तो फिर ऐसा क्यों होता है कि मेटल वालों को छुओ तो ज़्यादा गर्म लगता है और वुड वाले को छुओ तो कम गर्म लगता है, या फिर मेटल वाला एकदम झनझनाटा गर्म लगेगा बिल्कुल, है ना, हालत खराब, पैंट वैंट पिघल जाए इतनी, और वुड वाले में थोड़ा कम गर्मी लगती है, ऐसा क्यों पता है? दोनों का टेम्परेचर बेटा बराबर है क्योंकि दोनों को बराबर हीट मिल रही है, लेकिन ना मेटल की थर्मल कंडक्टिविटी ज़्यादा है, मेटल की थर्मल कंडक्टिविटी ज़्यादा है, तो जैसे ही आप बैठते हैं उसके ऊपर जक से हीट निकल के आपके ऊपर चला जाता है। इसमें से जो हीट है ना बहुत तेजी से आपकी बॉडी में चला जाता है, तो आपको बढ़िया गर्माहट फील होती है, और वो भी बहुत जल्दी, बहुत जल्दी, कम समय में ढेर सारी हीट आ जाती है। थर्मल कंडक्टिविटी क्या बताता है? थर्मल कंडक्टिविटी ज़्यादा है मतलब रेट ऑफ हीट ट्रांसफर ज़्यादा होगा, मतलब तेजी से हीट निकल के आप तक पहुंच जाएगा बेटा। तो मेटल की थर्मल कंडक्टिविटी ज़्यादा है, इसीलिए आपकी हालत जल्दी खराब हो जाती है। वुड के साथ है कि उसमें से भी हीट तो जा रही है बट थर्मल कंडक्टिविटी कम है, तो हीट जा रही है हौले हौले, धीरे धीरे, हौले हौले, ठीक है, प्यार से हीट इसमें से आपकी बॉडी तक जा रहा है, तो आपको जल्दी महसूस नहीं होता है, बट बहुत देर तक बैठे रहोगे तो इसमें भी दिक्कत हो जाएगी, है ना। बहुत देर तक बैठ गए तो बहुत सारी हीट आप तक पहुंच जाएगी, दिक्कत इसमें भी हो जाएगी। लेकिन हाँ, इसमें स्पीड कम है, धीरे धीरे, क्योंकि thermal conductivity of wood is less, metal का थर्मल कंडक्टिविटी is more, इसीलिए जल्दी से आप तक हीट पहुंच जाती है।
आपने कभी नोटिस किया होगा, मान लो कोई मेटल सरफेस घर पे रखा हुआ है ठंड के दिनों में, मेटल को छुए के अलग ही ठंडा लगता है एकदम। अभी देखो मैं मेटल को छू रहा हूँ ना, बहुत ही ज़्यादा ठंडा है, बहुत ठंडा है। वहीं पे कोई और मटेरियल ले लो आप, जैसे कि पेपर ले लो, पेपर, पेपर को छुओगे ठंडा नहीं लग रहा है इतना ज़्यादा मेरे को। मेटल को छू रहा हूँ, लग रहा है भाई ये कितना ठंडा होके रखा है, हैं इतना ठंडा कैसे हो गया? तो भाई रूम में तो टेम्परेचर बराबर है हर चीज़ का, मेटल का भी टेम्परेचर उतना ही है जितना पेपर का है। तो मेटल को छूने से ज़्यादा ठंडा क्यों लग रहा है बेटा? क्योंकि उसकी थर्मल कंडक्टिविटी ज़्यादा है। जैसे ही मैंने इसको छुआ, इसने फटाफट मेरी बॉडी से हीट निकाल लिया। इस केस में निकालेगा क्योंकि ठंडा है ना, ये ठंडा है ना, तो ये हीट को अपनी तरफ खींच लेगा मेरी बॉडी से, तो मेरी बॉडी ठंडी हो जाएगी तुरंत। मेरे को लगेगा ओ भाई अलग ही ठंडा है। जबकि जब मैं पेपर को छू रहा हूँ ना, तो पेपर अचानक से हीट को नहीं खींच रहा, पेपर हौले हौले हीट को खींच रहा है अपनी तरफ, तो मेरे हाथ में ज़्यादा ठंडक महसूस नहीं हो रही है क्योंकि धीरे धीरे हीट को खींचा जा रहा है मेरे हाथ से, तो प्यार से खींचा जा रहा है। थर्मल कंडक्टिविटी कम है। मेटल की थर्मल कंडक्टिविटी ज़्यादा है, छुओ जक से हीट को खींच लेता है, तो मेरा हाथ एकदम से ठंडा लगेगा मुझे। समझ आया बेटा? तुम भी फील ले रहे हो ना, फील आ रही है ना पूरी पूरी, है ना? यस। तो थर्मल कंडक्टिविटी का यही रोल है कि ये हीट ट्रांसफर के रेट को बताता है। तो आज के बाद अगर आप पार्क में जाएं एक्स वाई जी किसी के भी साथ, और अगर बेइज्जती से बचना है बेटा, तो ऐसा टेबल या फिर ऐसा बेंच चूज करें जो वुड का बना हुआ हो, ना कि जो मेटल का बना हुआ हो, वरना बॉम्ब डिगी डिगी बॉम्ब बॉम्ब हो सकता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, आ जाओ। लॉ ऑफ कंडक्शन सबको क्लियर हो गया बेटा? क्यूटी कैटरीना है ना, क्यूटी कैटरीना क्लियर हो गया। चलिए आइए अब आपको बताते हैं थर्मल कंडक्टिविटी की यूनिट। यूनिट पे आते हैं, ठीक है, यूनिट पे आते हैं। थर्मल कंडक्टिविटी की यूनिट क्या होगी? तो देखिए क्यू टी बराबर K A T one minus T two divided by L है, है ना। क्यू टी की यूनिट क्या है? वॉट. इसकी यूनिट क्या है बेटा? वॉट, जूल पर सेकेंड, बराबर के। एरिया की यूनिट क्या है बेटा? Area metre square. Temperature difference की यूनिट या तो डिग्री सेल्सियस या तो केल्विन, एक ही बात है। डिवाइडेड बाय लेंथ की यूनिट मीटर। नीचे के लेंथ के मीटर ने मीटर स्क्वायर के स्क्वायर को काट दिया, तो देखो केल्विन का यूनिट क्या आएगा? वॉट अपॉन, ये मीटर उधर चला जाएगा बेटा, वॉट पर मीटर, और ये डिग्री सेल्सियस इधर चला जाएगा तो degree Celsius. Watt per metre per degree Celsius is the unit of K. देख रहे हैं आप, watt per metre per degree Celsius, याद हो गया।
याद नहीं करना है, याद करने से जरूरी क्या है बेटा, समझना है कि किस फॉर्मूले से कैसे निकाला गया है। क्योंकि अगर क्वेश्चन आ जाए कल को कि which of the following is the correct unit, correct SI unit of thermal conductivity, और मैं आपको बताऊं तो ये क्वेश्चन आ चुका है प्रीवियस ईयर में। ये एक पीवाईक्यू है मेरे प्यारे बच्चों, PYQ units and measurements chapter खोल के देखना, ये पीवाईक्यू मिलेगा आपको। तो यार रटा रटाया ज्ञान काम नहीं आएगा, तब थोड़ी ना याद रहेगा वॉट पर मीटर था कि वॉट पर मीटर स्क्वायर था कि वॉट पर मीटर की पावर 2000 3073 था, नहीं याद रहेगा कुछ भी। याद क्या रहेगा, क्यूटी कैटरीना अपॉन कौशल, वहां से अपन को के का यूनिट निकालना पड़ेगा। कर लोगे क्या? तो एक बार दिल बना दो, मैं आगे बढ़ जाता हूं। के का यूनिट हो गया बेटा, बेसिक फॉर्मूला हो गया प्यारे बच्चों, दो क्वेश्चंस हो गए इसके, तो ये टॉपिक यहां पे खत्म, यानी कि लॉ ऑफ कंडक्शन खत्म। ठीक है। अच्छा, आज 9:30 को हमने प्रैक्टिस सेशन रखा था, वो भी शायद कई सारे बच्चों को पता नहीं था। हो पाए तो स्पेशल क्लास में जाके उसके रिकॉर्डिंग जरूर देख लीजिएगा। रिकॉर्डिंग अवेलेबल होती है ना बेटा, रिकॉर्डिंग देख लीजिएगा, लिंक आपको मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएगा उसका, है ना। आइए आगे बढ़ते हैं। क्या लिखा है बच्चों टॉपिक? टॉपिक लिखा है एनालॉजी विथ करंट इलेक्ट्रिसिटी। अच्छा, करंट इलेक्ट्रिसिटी, एनालॉजी मतलब सिमिलैरिटी विथ करंट इलेक्ट्रिसिटी। क्या सिमिलैरिटी हो सकती है भाई करंट इलेक्ट्रिसिटी के साथ, क्या सिमिलैरिटी हो सकती है, जरा देखते हैं। ठीक है, देखो क्या सिमिलैरिटी है। करंट में हम बोलते थे कि अगर एक रजिस्टर है बेटा, एक रजिस्टर है मान लो, तो यहां पे V1 potential, यहां पे V2 potential, potential difference होता था। यहां से आपका करंट जाता था I, that is charge upon time, और हम लिखते थे कि V1 minus V2 यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस बराबर I into R, बराबर I into R। बिल्कुल सही बात है सर। और R को क्या लिखते थे पता है? R को लिखते थे rho L divided by A। Rho क्या है बेटा? रेजिस्टिविटी। L क्या है बच्चों? Length of the resistor. A क्या है बेटा? Area of the resistor. तो जैसे यहां पे पोटेंशियल डिफरेंस होता था ना V1 minus V2, वैसे ही हीट में टेम्परेचर डिफरेंस होता है T1 minus T2। हाँ, अच्छा, यहाँ पे V1 minus V2 potential difference, यहाँ पे T1 minus T2 temperature difference. यहाँ पे करंट फ्लो होता था यानी कि चार्ज अपॉन टाइम, यहाँ पे हीट फ्लो होता है हीट अपॉन टाइम। अरे रे रे रे, सिमिलैरिटी तो है रे बाबा, सिमिलैरिटी तो है रे बाबा। यहाँ पे चार्ज अपॉन टाइम फ्लो होता था, करंट फ्लो होता था, यहाँ पे हीट बाय टाइम फ्लो होता है। यहाँ पे V1 minus V2 होता था, यहाँ पे T1 minus T2 होता है। और बेटा ओम्स लॉ भी यहाँ पे वैलिड है, पता है आपको? Ohm's law T1 minus T2 बराबर Q T into R thermal, thermal resistance बोलते हैं। देखो ना इसी फॉर्मूले के जैसा एकदम, V1 minus V2 के जगह पे T1 minus T2, I, I के जगह पे Q by T, R के जगह पे आर थर्मल। और मैं आपको क्या बताऊं सिमिलैरिटी, आर थर्मल का भी फॉर्मूला बता देता हूं। आर थर्मल में भी ऊपर लेंथ और नीचे एरिया होता है, लेकिन ये था रेजिस्टिविटी और हम यहां पे पढ़ते हैं थर्मल कंडक्टिविटी। तो बेटे अगर रेजिस्टिविटी ऊपर लिखा हुआ है तो कंडक्टिविटी कहां लिखा होना चाहिए? नीचे। चमका चमका चमका। अरे resistivity and conductivity are reciprocal to each other बेटे। तो अगर रेजिस्टिविटी ऊपर लिखा हुआ है, रो एल बाई ए में रेजिस्टिविटी ऊपर लिखा हुआ है, तो कंडक्टिविटी कहाँ लिखा होना चाहिए? नीचे। बाकी एल बाई ए इसमें भी होता है, एल बाई ए इसमें भी होता है। Ohm's law V minus V one minus V two बराबर I R, और यहाँ पे T one minus T two बराबर Q by T into R. तो सिमिलैरिटी है कि नहीं है बेटा बताओ, है कि नहीं है? है। करंट को कौन रिप्लेस कर रहा है बताइए? करंट को रिप्लेस कर रहा है Q T. V one minus V two को कौन रिप्लेस कर रहा है? T one minus T two. Resistance को कौन रिप्लेस कर रहा है? थर्मल रेजिस्टेंस। और दोनों का फॉर्मूला लगभग लगभग सिमिलर है, rho L by A, L by K A. तो आज के बाद अगर आपसे कोई पूछे कि बेटा एक कंडक्टर है उसका थर्मल रेजिस्टेंस निकाल सकते हो क्या प्लीज, तो तुम क्या बोलोगे? बिल्कुल निकाल सकते हैं, एल अपॉन के ए करके निकाल देंगे, है ना बेटा। चलिए बहुत बढ़िया। अगला टॉपिक है equivalent resistance and equivalent conductivity. Super duper important है बेटा, जितने स्टार्स लगाने हैं लगा दो, कम ही पड़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा, ठीक है। देखो क्या होता है, अगर सीरीज कॉम्बिनेशन होता था, यहां पे आर वन, यहां पे are to, तो बेटे सीरीज में क्या सेम होता था बताओ? करंट सेम होता था? हाँ सर करंट सेम होता था, सेम करंट फ्लो होता था। तो बताइए तो आर इक्विवेलेंट कितना लिखते थे sir? R one plus R two लिखते थे।
R one plus R two लिखते थे। तो बेटा यहां पे सीरीज कॉम्बिनेशन पता है कैसा दिखाई देगा? देखो ऐसा दिखाई देगा। ये पहला रजिस्टर या फिर पहला कंडक्टर जो भी कह लो, है ना, पहला रॉड, ये उसके आगे दूसरा रॉड, दो रॉड लगे हुए हैं, ठीक है। इसका थर्मल कंडक्टिविटी के वन, इसका थर्मल कंडक्टिविटी के टू है, इसका लेंथ एल है, इसका लेंथ भी एल है, दोनों का ही एरिया जो है वो ए के बराबर है। तो क्या आप मुझे बता सकते हो इसका आर इक्विवेलेंट आप क्या लिखोगे? सर आर इक्विवेलेंट वही लिखेंगे जो पहले लिखते थे सीरीज में, R one plus R two, R one plus R two. और बेटा आर वन को क्या लिखोगे? आर वन को L by K A. Siri सो जाओ तुम बेटा, सीरी कैंसल, सीरी एक्टिवेट हो जाता है, कैंसल। अरे नमूने कैंसल बोला मैंने, अब हुआ कैंसल। हाँ तो मैं क्या कह रहा था, आर वन को क्या लिख सकते हो? L by K one into A, formula याद है ना, L by K A. R two को क्या लिख सकते हो? L by K two into A. और पता आर इक्विवेलेंट कैसे बनता है? मैं हूं ना, मैं बताता हूं। इक्विवेलेंट का मतलब होता है कि मेरे को सेम लेंथ का कॉम्बिनेशन चाहिए, सेम लेंथ, सेम लेंथ मतलब कितना? L plus L two L, मतलब दिखने में दोनों सेम होने चाहिए। ये ऐसा दिख रहा है, ये भी ऐसा दिखे, लेकिन मटेरियल एक हो, उसको बोलते हैं के इक्विवेलेंट। यहां पे देखो ना, दो दो अलग अलग मटेरियल हैं, के वन अलग मटेरियल हो गया, के इज द मटेरियल का प्रॉपर्टी, हो सकता है ये वुड हो, हो सकता है ये आयरन हो। अब ये हर जगह ऐसा पॉसिबल नहीं है ना कि दो दो अलग अलग मटेरियल लगाए जाए। तो इक्विवेलेंट निकालने का मतलब क्या है? इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी का मतलब होता है कि साइज शेप सेम रहने दो, कोई इशू नहीं है, साइज और शेप आपने ऐसे ही छोड़ दिया, लेकिन मटेरियल सिर्फ एक होना चाहिए, पूरे लेंथ में, पूरे ट्वेल्व में एक मटेरियल, उसका कंडक्टिविटी कितना? के इक्विवेलेंट, के इक्विवेलेंट। अब देखना बेटा, ठीक है, मैं अभी आपको के इक्विवेलेंट निकाल के बताता हूं। कुछ लोगों ने फॉर्मूला भी लिख दिया है, two K one K two upon K one plus K two, बिल्कुल सही फॉर्मूला है, बट एक बार डेरिवेशन देख लो, मजा आएगा। बताओ तो बच्चों, आर इक्विवेलेंट को क्या लिखोगे? एल बाई के ए, तो एल हो गया टू एल के बराबर, इक्विवेलेंट वाले केस में एल हो गया टू एल के बराबर, बाई के ए, के हो गया के इक्विवेलेंट।
और एरिया तो ए ही है, एरिया तो ए ही है। चमका, कोई बड़ी बात नहीं है। इसका बस इक्विवेलेंट बनाया रे नमूनों, एल और एल को मिला के टू एल कर दिया रे बेटा, और के वन के टू अलग अलग थे ना, उसको एक ही मटेरियल बना दिया, के इक्विवेलेंट बोल दिया उसको, ठीक है। तो इसका आर इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा, L by K A, L है two L upon K equivalent to A, R equivalent के नीचे लिख दो बेटा इसको, तो ये आ जाएगा two L upon K equivalent to A, done. R one बोलोगे कितना लिखोगे, आर वन, आर वन को क्या लिखना पसंद करोगे, आर वन को आप लिखोगे L by K one A. हाँ सही तो बोल रहा हूं, सोचो इसका लेंथ एल है पहले वाले का, कंडक्टिविटी के वन है बेटा तो के वन, और एरिया ए है बच्चे तो ए प्लस बोलो are to क्या लिखोगे, L by K two into A. अब देखोगे ना तो दोनों तरफ से एल एल कैंसिल, ये देखो एल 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 गॉन, दोनों तरफ से area A A A gone, बचा क्या, बचा है सर टू बाई के इक्विवेलेंट बराबर one by K one plus one by K two. इसको सॉल्व कर दो बच्चों, K one K two LCM हो जाएगा, ऊपर बचेगा K one plus K two, उल्टा कर दोगे तो के वन के टू ऊपर चला जाएगा। सॉल्व करके देखो और मुझे बताओ यही आ रहा है क्या जो मैंने लिखा है, चेक करके बताओ बेटा, यही आएगा और क्या आएगा, two times K one K two upon K one plus K two. यानी कि सीरीज कॉम्बिनेशन अगर है, दो कंडक्टर्स अगर सीरीज में कनेक्टेड हैं तो उनका आर इक्विवेलेंट तो हर बच्चा जानता है R one plus R two, लेकिन के इक्विवेलेंट इस क्लास में बैठे बच्चे जानते हैं बस, और वो क्या है, two times K one K two upon K one plus K two. तो आपसे अगर पूछ लिया जाए कल को कि बताओ के इक्विवेलेंट इन सीरीज कितना, तुरंत ये आंसर फेंक के मारना मुंह पे, लो ये है के इक्विवेलेंट। ठीक है बेटा, हो जाएगा। चलो दिल बना दो जल्दी से एक बार, जल्दी से एक बार दिल बना दो तो बेटा, कम ऑन। 2003 में ये क्वेश्चन आया, एनसीईआरटी पेज नंबर 291 में भी गिवन है, 2003 में पूछा गया। बोलता है consider a compound slab consisting of two different materials. Compound slab मतलब वही बेटा जो अभी अभी हम लोग पढ़ के आए ना, दो को ज्वाइन करा दिया है। हैविंग इक्वल थिकनेस, दोनों का थिकनेस सेम है, मतलब लेंथ जो है एल एल है। And thermal conductivities K and two K, पहले का के है दूसरे का टू के है, तो बताइए इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी कितनी हो जाएगी। तो हम बोलेंगे नहीं, पहले तुम आंसर बताओ, हम कुछ नहीं बोलेंगे, पहले तुम आंसर बताओ क्या आंसर आ रहा है, क्या आंसर आ रहा है बेटा।
बी आ रहा है। बहुत से बच्चे बी कह रहे हैं, बहुत से बच्चे ए कह रहे हैं, है ना। कुछ बच्चे ए कह रहे हैं, कुछ बच्चे एक्चुअली बी कह रहे हैं। तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि इतना कंफ्यूजन क्यों है भाई ए और बी में? बेटा ए करेक्ट है, ए करेक्ट है। ए कैसे? देखो फॉर्मूला क्या है, two times K one K two upon K one plus K two. ठीक है सर, के वन को कितना लिखोगे आप? के, के टू को टू के अपॉन के प्लस टू के। तो ऊपर बचेगा फोर के स्क्वायर और नीचे बचेगा बेटा थ्री के। के ने के को मारा, देखो कितना आया, फोर के बाई थ्री। जिनका आया था बी उन्होंने पक्का ये वाला टू मिस कर दिया था, है ना, है ना, है ना, है ना, है ना, सही बोल रहा हूं ना? ये वाला टू अगर मिस कर दोगे आप तो बी आ जाएगा, टू बाई थ्री हो जाएगा। लेकिन सही आंसर क्या है बेटा? फोर बाई थ्री वाला है सही आंसर, ठीक है ना, फोर बाई थ्री वाला है सही आंसर, यस। तो four by three times K is the correct answer. पकड़ी गई चोरी तुम्हारी, टू मिस कर दिया था तुम लोगों ने। हाँ sir, class eleventh students this class help me sir, please tell me sir please. Obviously बेटा ये क्लास इलेवेंथ का ही टॉपिक है और इतने प्यार से इतने आराम से पढ़ा रहा हूँ, बिल्कुल हेल्प करेगा आपकी, बोर्ड्स में भी हेल्प करेगा और neet तो आप फोड़ ही दोगे ये पढ़ के। चलो अब बेटा पैरेलल कॉम्बिनेशन में आ जाते हैं। कौन से कॉम्बिनेशन में सर? पैरेलल कॉम्बिनेशन। बेटे देखो पैरेलल कॉम्बिनेशन क्या होता है, एक यहां पे है, एक यहां पे है। बताओ बेटा पैरेलल में क्या लिखते हैं? लिखते हैं वन अपॉन आर इक्विवेलेंट बराबर one upon R one plus one upon R two, यही तो लिखते हैं। तो सोचो अगर मैं दो रॉड्स ले लूं पैरेलल में, देखो यहां पे मैंने एक रॉड ले लिया, ठीक है, लेंथ एल और एरिया ए का, और उसके नीचे मैंने एक और रॉड ले लिया, देखो ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो, एक और रॉड ले लिया मैंने, length L length L area A area A area A area A, ठीक है। यहाँ पे टेम्परेचर टी वन, यहाँ पे टेम्परेचर टी टू, ये पैरेलल है कि नहीं है बेटा बताओ? दोनों का देखो टेम्परेचर डिफरेंस सेम है, देख रहे हो, यहाँ पे टी वन यहाँ पे टी टू, तो इसके लिए भी टी वन टी टू और इसके लिए भी टी वन टी टू। तो पैरेलल में, पैरेलल में T one minus T two दोनों का सेम होना चाहिए, करंट अलग अलग होगा, इसको अलग करंट मिल सकता है, इसको अलग करंट मिल सकता है, मतलब हीट करंट की बात कर रहा हूं मैं। क्यूटी जो है ना, क्यूटी इसका अलग हो सकता है, क्यूटी इसका अलग हो सकता है। इसको दे दो नाम के वन थर्मल कंडक्टिविटी, इसको दे दो के टू।
ठीक है, ऊपर वाले का थर्मल कंडक्टिविटी के वन, नीचे वाले का थर्मल कंडक्टिविटी के टू। अच्छा सर, बहुत बढ़िया सर, आगे बोलो सर, आगे बोलो। अब क्या करना है? अब बेटा इसका इक्विवेलेंट बनाना है। पता है इसका इक्विवेलेंट कैसे बनाते हैं? मैं बताता हूं ना, मैं हूं ना, मैं बताऊंगा, सुनो। पिछली बार हमने दोनों का लेंथ कंबाइन करके टू एल बना दिया था क्या? देखो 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 देखो, सीरीज में इसका एल इसका एल कंबाइन करके कितना बनाया इक्विवेलेंट में? Two L. इस बार हम लोग एरिया को कंबाइन करके ए और ए है ना, टू ए बना देंगे। इसमें एरिया को कंबाइन करते हैं, लेंथ को तो कर नहीं सकते, ऐसे साइड बाय साइड तो है नहीं कि हमने लेंथ जोड़ दिया, ऊपर नीचे है बेटा, एरिया जोड़ेंगे। एरिया जोड़ के ऐसा एक सिंगल डायग्राम बना दो। एरिया कितना लिखोगे बेटा? Two A. Length तो सेम है, लेंथ तो आपका सेम है, और यहां पे लिख दो के इक्विवेलेंट। सब लोग दिल बना के बताइए के इक्विवेलेंट बनाना आया क्या आपको बेटा? यहां पे दोनों का लेंथ जोड़ा गया है टू एल करने के लिए, बट यहां पे जो है एरिया जोड़ा गया है, this area plus this area, दोनों का हमने एरिया जोड़ दिया है। ठीक है ना, क्लियर हुआ ना? चलिए बहुत बढ़िया, दोनों का हमने एरिया जोड़ दिया है, डन है सर। अब बनाते हैं formula, one upon R equivalent बराबर one upon R one plus one upon R two. अब बोलते जाना, ठीक है। आर इक्विवेलेंट को कितना लिखना पसंद करोगे? L by K A. L तो एल है इक्विवेलेंट वाले में, के तो के इक्विवेलेंट है, एरिया कितना है भाई इक्विवेलेंट का? टू ए, तो यहां पे आएगा टू ए। तो मैं यहां पे लिख रहा हूं, ठीक है। अच्छा वन अपॉन है तो इसको उल्टा करके लिख दूं क्या? क्या कहते हैं, उल्टा करके लिख दूं, चलेगा ना? उल्टा करके लिख देता हूं, ठीक है, जैसा तुम बोलो। तो K equivalent into two A divided by L बराबर आर वन को क्या लिखोगे? L by K one into A, L by K one into A, उल्टा कर दो तो बन जाएगा K one A by L. ये देखो ना, उल्टा करना है ना, वन अपॉन आर करना है ना, यस, देख रहे हो लेंथ एल है, एरिया ए है, के वन उसका कंडक्टिविटी है, प्लस are to को क्या लिखेंगे बेटे? L by K two into A, तो वो बन जाएगा K two A by L. देखो एल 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 तीनों तरफ से कैंसिल, एरिया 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 सब तरफ से cancel, K equivalent will be K one plus K two divided by two. तो पैरेलल में ये फॉर्मूला बन जाता है बेटे K one plus K two divided by two, ठीक है, K one plus K two divided by two. Done, done and dusted. चलो दिल बना दो एक बार जल्दी से और ये क्वेश्चन कर दो, 2017 में आया है, ज्यादा पुराना नहीं है, 2017 में आया है, ठीक है।
बोल रहा है कि यहां का टेम्परेचर T1, यहां का टेम्परेचर T2, ठीक। दो रॉड्स लगा दिए ए और बी, इसका कंडक्टिविटी है K1, इसका कंडक्टिविटी है K2। बताइए थर्मल कंडक्टिविटी का इक्विवेलेंट कितना होगा? अरे पैरेलल कॉम्बिनेशन है, दिख रहा है सभी को, है ना, ऊपर नीचे लगे हुए हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन है, सेम लेंथ है, सेम एरिया है, K1 plus K2 divided by two, D is the answer. बनाओ दिल, है ना, बनाओ स्वैग सैल्यूट बनाओ इस बार बेटा, खत्म है, क्या करना है, डन एंड डस्टेड। चलो आगे बढ़ेंगे। अगला टॉपिक है बच्चों जंक्शन टेम्परेचर। क्या टॉपिक है अगला? Junction temperature. देखो जंक्शन टेम्परेचर कैसे निकाला जाता है मैं आपको बताता हूं, है ना। सवाल ऐसा रहता है कि मान लीजिए, मान लीजिए यहां पे एक रॉड है और उसके जस्ट बगल में एक और रॉड है, ठीक, दो रॉड्स हैं बेटा, ओके। यहां का टेम्परेचर है 100 डिग्री सेल्सियस, यहां का टेम्परेचर है 0 डिग्री सेल्सियस। इसका थर्मल कंडक्टिविटी है K, इसका है 2K, है ना। एरिया दोनों का देख लो बराबर है, A, इसका भी एरिया हो गया आपका A, इसका भी एरिया हो गया A और इसका भी एरिया हो गया आपका A, ठीक है। लेंथ लेकिन अलग अलग है। अब लेंथ सुनो कितना कितना है, ठीक है। इसका लेंथ है बच्चों 2L और इसका लेंथ है बेटा L के बराबर। इसका लेंथ है 2L के बराबर, इसका लेंथ है L के बराबर। आपसे पूछ रहा है बताओ इस जंक्शन का, ये जो दोनों रॉड का जंक्शन है बेटा, जंक्शन, इसका टेम्परेचर कितना है। जंक्शन टेम्परेचर बोलते हैं इसको, ठीक है। बीच वाले पॉइंट का, बीचों बीच वाले पॉइंट का टेम्परेचर कितना है, ठीक है। देखो कैसे सॉल्व होगा, I will let you know. देखो बेटा कैसे सॉल्व होगा सर, आपको एक बात पता है कि ये दोनों सीरीज में कनेक्टेड है, राइट? राइट, सीरीज है ना, है ना, हाँ। तो यहां से जितना भी हीट अंदर जाएगा बेटा, यानी कि QT, वही हीट यहां से भी जाएगा, यानी कि QT। अरे जैसे सीरीज में करंट सेम होता था, दो रेजिस्टर्स होते थे, सीरीज में करंट सेम होता था, ठीक उसी प्रकार से यहां पे दो कंडक्टर्स हैं, दोनों में हीट करंट सेम होगा। जितना भी हीट करंट यहां से गया उतना ही हीट करंट यहां से भी जाएगा। हीट करंट समझ रहे हैं ना आप, Q by time, Q by time, दोनों जगह Q by time, Q by time same रहने वाला है, ठीक है।
अब ये तो समझ गए दोनों में क्यू बाई टाइम सेम है, क्यू बाई टी सेम है, तो दोनों को इक्वेट कर दो। पहले वाले का क्यू बाई टी आप क्या लिखेंगे, क्यू बाई टी का फॉर्मूला क्या होता है, क्यू टी का कैटरीना, यानी कि K A T one minus T two. देखो तो टी वन कितना है यहाँ का हंड्रेड, टी टू कितना है इसका टी, तो आप लिखेंगे hundred minus T divided by length. Length कितना बेटा पहले वाले का टू एल। ये हो गया पहले वाले का क्यू टी बराबर दूसरे वाले का क्यू टी, दोनों बराबर हैं। दूसरे वाले का क्यू टी क्या लिखेंगे आप, अगेन कैटरीना, लेकिन कैटरीना में टू के आ जाएगा इस बार क्योंकि ये टू के है। एरिया तो चलो ए है, टेम्परेचर डिफरेंस देखो टी यहाँ पे और जीरो यहाँ पे, तो टी माइनस जीरो यानी कि टी डिवाइडेड बाय लेंथ देखो कितना बेटा एल। सबको चमका क्या, सबको चमका क्या, इसका कैटरीना बराबर इसका कैटरीना, सिंपल, ठीक है। यानी कि इसका क्यूटी बराबर इसका क्यूटी, दोनों का क्यूटी सेम है, ठीक है। K K cancel, A A cancel, L और एल भी कैंसल, क्या बचा बेटा hundred minus T divided by two बराबर टू टी। इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। टू जब उधर जाएगा तो बन जाएगा फोर टी, तो आपको मिलेगा हंड्रेड माइनस टी बराबर फोर टी। यहां से आप इसको जब सॉल्व करेंगे तो मिलेगा फाइव टी बराबर हंड्रेड, तो टी बराबर हंड्रेड बाई फाइव, यानी कि कितना आ रहा है बेटा hundred by five twenty, twenty degree Celsius आएगा। ये फिफ्टी कैसे बोल रहे हो तुम लोग, सॉल्व वॉल्व कर रहे हो कि नहीं कर रहे? फिफ्टी नहीं आएगा भाई यहाँ पे आंसर, यहाँ पे आंसर आएगा ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। फिफ्टी तो पिछले साल आया था, प्रबल बैच वाला इस क्लास में आया था फिफ्टी, तो लगता है कुछ लोगों को उसका आंसर याद था, हैं बेटा। ऐसे सॉल्व करोगे और सॉल्व करके आंसर आएगा ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। फिफ्टी फिफ्टी नहीं है इसका आंसर, है ना? यस, चलो लिखो, छापो फटाफट, फटाफट लिखो, फटाफट लिखो। लिख लिया? तो ऐसे निकालते हैं आप जंक्शन टेम्परेचर, है ना। जंक्शन टेम्परेचर आप ऐसे निकालते हैं। हो जाएगा ना बेटा junction temperature, done and dusted मान के चलूं क्या मैं एकदम से, है ना। चलिए बहुत बढ़िया, अब आगे बढ़ते हैं बेटा। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है, अच्छा आप जब कल प्रैक्टिस सेशन में आओगे, आओगे ना कल? अच्छा बेटा यूट्यूब डेढ़ बजे और प्रैक्टिस चार बजे कर सकते हैं क्या अपन? चलो छोड़ो, फिलहाल जो चल रहा है चलने देते हैं, है ना। लेकिन हाँ, कल के प्रैक्टिस सेशन में मैं आपको तीन रॉड वाला जंक्शन टेम्परेचर करवाऊंगा, वो प्रैक्टिस सेशन में होगा, ठीक है। ये ऐसे रहेंगे, तीन रहेंगे उसमें, तीन रहेंगे बेटा। तो मेरा टेलीग्राम आप ज्वाइन करके रखिए, T dot M E slash G G sir feel, इस पे मैं आपको दूंगा टेलीग्राम मतलब स्पेशल क्लास का लिंक, वहाँ पे आपको आना है। और कल तीन रॉड वाला भी करवाऊंगा मैं आपको, ठीक है। Junction temperature when three rods are there, आसान होता है, हीट इनपुट बराबर हीट आउटपुट करना होता है बस, जैसे यहाँ पे किया था ना हीट इनपुट बराबर हीट आउटपुट, वही करना होता है, ठीक है। चलो फिलहाल आ जाओ रेडिएशन में। रेडिएशन के बारे में मैं आपको पहले ही पढ़ा चुका हूं, इसको किसी मीडियम की आवश्यकता नहीं है, है ना। कितनी स्पीड से ट्रैवल करता है ये? जितनी स्पीड से ईएम वेव चलती है, यानी कि थ्री इंटू टेन की पावर एट। अब रेडिएशन में बेटा सबसे पहले एक चीज आपको सिखाई जाती है, वो क्या है देखिए। मान लीजिए कोई सरफेस है, ठीक है सर, सरफेस मान लिया, इस पे मान लीजिए थोड़ा बहुत हीट इंसिडेंट हुआ, क्यू इंसिडेंट हुआ, ठीक है। इसके साथ तीन टाइप के कांड हो सकते हैं, क्या क्या है वो कांड सुनिएगा। हीट इंसिडेंट के साथ पहला कांड हो सकता है कि यहां से थोड़ा सा हीट रिफ्लेक्ट हो जाए, रिफ्लेक्ट हो जाए, चमचमाता हुआ सरफेस है, रिफ्लेक्ट हो गया, ठीक। दूसरा हो सकता है कि थोड़ा सा हीट एब्जॉर्ब हो जाए, हीट इसने अपने पास रख लिया, एब्जॉर्ब कर लिया उसको अपने पास। और तीसरा हो सकता है कि हीट थोड़ा ट्रांसमिट हो जाए, ट्रांसमिट। अब जैसे कुछ बच्चे होते हैं जो बोलते हैं सर आपको जो पढ़ाना पढ़ाओ, मैं तो सारा रिफ्लेक्ट मारूंगा, इधर से आएगा इधर से निकल जाएगा, तो रिफ्लेक्ट कर रहे हैं वो लोग, है ना, रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, रिफ्लेक्ट। निहायती बदमाश बच्चे, पूरा रिफ्लेक्ट पढ़ाओ सारा रिफ्लेक्ट कर दिया। कुछ बढ़िया बच्चे होते हैं जो एब्जॉर्ब कर लेते हैं कि सर ने पढ़ाया और बच्चे ने एब्जॉर्ब कर लिया, पढ़ लिया, अब वो बढ़िया से एग्जाम दे सकता है ना, क्योंकि उसने पढ़ लिया, नॉलेज को एब्जॉर्ब कर लिया, तो वो है क्यू एब्जॉर्ब्ड। और कुछ बच्चे होते हैं मेरे टाइप के जो पढ़ते भी हैं, एब्जॉर्ब भी करते हैं और बाद में ट्रांसमिट भी कर देते हैं। ट्रांसमिट मतलब दूसरों को भी ज्ञान का सागर देते हैं बेटा, ज्ञान फैलाते हैं, बाहर भी निकालते हैं ज्ञान को। ऐसा नहीं सारा एब्जॉर्ब करके अपने पास रख लिया है ना, थोड़ा दूसरों को भी देते हैं ज्ञान, ठीक है। तो ये ज्ञान देने वाले मतलब ट्रांसमिट। तो तीन पॉसिबिलिटी हैं आपको, अगर मैं आज पढ़ा रहा हूं तो आप तीन चीज़ें कर सकते हो उसके साथ, या तो पूरा पूरा रिफ्लेक्ट कर दोगे, या तो एब्जॉर्ब कर लोगे, या तो आप ट्रांसमिट करोगे। हो सकता है आप थोड़ा थोड़ा सब कुछ करते हैं, थोड़ा थोड़ा, है ना, थोड़ा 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 आप सब कुछ करते हैं। मान लीजिए हंड्रेड जूल इनलेट हुआ तो हो सकता है आप ट्वेंटी जूल या टेन जूल रिफ्लेक्ट कर दिया आपने, टेन जूल आपको समझ ही नहीं आया गया।
एब्जॉर्ब आपने कर लिया मान लीजिए 80 जूल, कितना बच गया बेटा? 80 प्लस 10 90 हो गया, 10 जूल आपने ट्रांसमिट कर दिया, किसी और बच्चे को थोड़ा सा पढ़ा दिया, है ना, कि ले भाई तू भी पढ़ ले, है ना। तो 80 joule absorbed, 10 joule reflected, 10 joule transmitted. तो देखिए सिंपल सी कहानी ये बनेगी कि भाई कितना भी इंसिडेंट हुआ था बराबर Q reflected plus Q absorbed plus Q transmitted. सही बोल रहा हूं ना? तीनों को जोड़ेंगे तो 100 आएगा ना, 10 प्लस 80 प्लस 10 करेंगे तो 100 आएगा ना बेटा? यस। तो in total is equal to incident. अब क्या करते हैं, इस पूरे इक्वेशन को क्यू इंसिडेंट से डिवाइड कर देते हैं। तो यहां भी क्यू इंसिडेंट से डिवाइड, यहां भी जो है क्यू इंसिडेंट से डिवाइड, इधर भी क्यू इंसिडेंट से डिवाइड, इधर भी क्यू इंसिडेंट से डिवाइड, पूरे को इंसिडेंट हीट से डिवाइड। तो ये कितना बचेगा? 1। इसको क्या कहते हैं पता है? ये है heat reflected upon total incident. ये फ्रैक्शन बता रहा है, फ्रैक्शन कि कितना रिफ्लेक्ट हुआ है उसका फ्रैक्शन बता रहा है बेटा। Reflected out of total, reflected out of total, fraction कितना रिफ्लेक्ट हुआ है, इसको बोलते हैं रिफ्लेक्टिविटी आर प्लस, ये देखो कितना अब्जॉर्ब हुआ out of total, absorbed upon total, ये है फ्रैक्शन अब्जॉर्ब्ड, इसको बोलते हैं एब्जॉर्प्टिविटी ए या फिर अल्फा, ए या फिर अल्फा, एब्जॉर्प्टिविटी। ये क्या था? रिफ्लेक्टिविटी। लिख देता हूं मैं यहां पे, ये है रिफ्लेक्टिविटी, ये क्या है बच्चों? एब्जॉर्प्टिविटी प्लस, देखो ये क्या है, transmitted heat upon Q incident, तो ये है टाउ। टाउ क्या है बेटा? ट्रांसमिसिविटी। ठीक है, तो ये बता रहा है रिफ्लेक्टिविटी, कितना फ्रैक्शन रिफ्लेक्ट हुआ है। ए बता रहा है एब्जॉर्प्टिविटी, कितना एब्जॉर्ब हुआ है फ्रैक्शन। टाउ क्या है? ट्रांसमिसिविटी। इस गिवन क्वेश्चन में बताओ आर कितना है। चलो बताओ आर कितना है, कैलकुलेट करके बताओ आर कितना है। तो आर का फॉर्मूला क्या है? कितना रिफ्लेक्ट हुआ अपॉन कितना इंसिडेंट हुआ। तो रिफ्लेक्ट हुआ है 10, इंसिडेंट हुआ है 100, तो ये आएगा 10 बाई 100, बोले तो कितना? 0.1, 0.1 आर। ए कितना है बोलो? ए कितना अब्जॉर्ब हुआ अपॉन टोटल, अब्जॉर्ब हुआ है 80, है ना, अब 80 अब्जॉर्ब हुआ है अपॉन 100, तो 80 बाई 100 कितना आ जाएगा बेटा? 0.8।
ट्रांसमिसिविटी बताओ, ट्रांसमिसिविटी कितनी आई है, कितना ट्रांसमिट हुआ है, टेन आउट ऑफ हंड्रेड, तो अगेन टेन बाई हंड्रेड कितना आ जाएगा बेटा, टेन बाई हंड्रेड हो जाएगा आपका जीरो पॉइंट वन। ऐसे निकालते हैं एब्जॉर्प्टिविटी, रिफ्लेक्टिविटी, ट्रांसमिसिविटी। तीनों को जोड़ के देखो तो कितना आ रहा है, point one plus point eight, point nine plus point one, one. तो देखो वही चीज तो यहाँ पे लिखी है कि आर ए और टाउ को जोड़ोगे तो वन आएगा। अरे वाह, सही है सर, सही है, है ना। तो R plus A plus tau जब भी आप करेंगे बेटा तो आंसर आएगा आपका वन के बराबर। चलो दिल बना दो फटाफट अगर ये क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है ना। कैसे हीट का डिस्ट्रीब्यूशन होता है समझ गए बेटा, कुछ रिफ्लेक्ट हो सकता है, कुछ एब्जॉर्ब हो सकता है और कुछ ट्रांसमिट भी हो सकता है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, आइए आगे बढ़ते हैं, आइए लेट अस मूव अहेड बच्चे, लेट अस मूव अहेड। अब यहां पे आप देखोगे तो लिखा है आर बराबर जीरो, टी बराबर जीरो, ए बराबर वन। इसको बोलते हैं बेटा परफेक्टली ब्लैक बॉडी। देखो ब्लैक बॉडी क्या करती है ना, अगर आप एक ब्लैक बॉडी की बात करोगे ना बेटा, ब्लैक बॉडी में रिफ्लेक्टिविटी जीरो, कुछ रिफ्लेक्ट नहीं करता वो, जो पढ़ाया गया सब अंदर है। ट्रांसमिसिविटी भी जीरो, दूसरों को भी नहीं पढ़ाता। चतुर रामालिंगम पढ़ा, देखा तुमने थ्री इडियट्स, उसमें चतुर था ना, चतुर ऐसा ही था बेटा, सब समझ लेता था, डेफिनेशन एकदम रट जाता था, रिफ्लेक्ट कुछ नहीं करता था, लेकिन दूसरों को पढ़ाता भी नहीं था, बल्कि दूसरों के रूम के अंदर मैगजीन और घुसा देता था ताकि वो और ना पढ़ पाए। सारा का सारा अब्जॉर्ब कर लेता था वो। ए बराबर वन, ये होती है ब्लैक बॉडी, सारा का सारा जो है एब्जॉर्ब कर लेती है। फेरी नाम के नाम के साइंटिस्ट ने इसको कैसे कंसेप्चुअलाइज किया, फेरिस ब्लैक बॉडी। फेरी ने बोला अगर एक मटके जैसा एक ऑब्जेक्ट ले लो आप, स्फेरिकल एनक्लोजर ले लो, ठीक है, स्फेरिकल एनक्लोजर ले लो, स्फीयर, और इसमें एक पॉइंट से हीट को इंसिडेंट करा दो, यहां से हीट इंसिडेंट होगी, ये हो सकता है टकरा के इधर जाएगी, टकरा के इधर जाएगी, फिर फिर टकरा के इधर जाएगी, फिर टकरा के इधर जाएगी, फिर टकरा के इधर जाएगी, फिर टकरा के इधर जाएगी। देखो हीट जो है ना वो ट्रैप हो चुकी है बेटा, हीट बाहर जा ही नहीं पा रही है, हीट जो है ना वो ट्रैप हो चुकी है, यहीं पड़ी रहेगी। तो ये है ब्लैक बॉडी, जो भी हीट इसमें अंदर आया वो ट्रैप हो गया, एब्जॉर्ब हो गया, बाहर नहीं गया कुछ भी, ना ट्रांसमिट हुआ ना रिफ्लेक्ट हुआ, सारा इस बॉडी के अंदर ही है। इसको बोलते हैं Ferri's black body. It is just a sphere with a small opening. Conceptualize किया, कंसेप्ट बनाना था ना कि ब्लैक बॉडी कैसा होता है, थोड़ा कंसेप्ट तो देखें, तो ये था उसका कंसेप्चुअलाइजेशन, ठीक है। एक स्फीयर ले लो, थोड़ा सा एक इनलेट बना के हीट को अंदर भेज दो, वो हीट अंदर ही रह जाता है, बाहर नहीं आ पाता। ओपनिंग इतना स्मॉल है कि वहां से जगह ढूंढ के हीट बाहर निकल ही नहीं पाता है, ठीक है। तो that is called Ferris black body. तो ब्लैक बॉडी ना तो रिफ्लेक्ट करेगा, ना तो ट्रांसमिट करेगा, और ना ही मतलब हाँ एब्जॉर्ब तो करेगा ही करेगा, ठीक है। कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा ना, कुछ नहीं करेगा तो कैसे चलेगा। अच्छा, अगर ट्रांसमिटिविटी जीरो है, एब्जॉर्प्टिविटी भी जीरो है, एब्जॉर्ब भी नहीं कर रहा, सारा का सारा जो है रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो ये था, वहीं पे एक था ना राजू, थ्री इडियट्स मूवी में, है ना, उसको बनना था फोटोग्राफर, नहीं फरहान, फरहान, फरहान को बनना था फोटोग्राफर। इंजीनियरिंग में तो अब्बा ने एडमिशन करवा दिया, क्योंकि अब्बा नहीं मानेंगे, है ना, जबरदस्ती एडमिशन करवा दिया। तो उसको जो भी पढ़ाया जाता था वो रिफ्लेक्ट कर देता था एवरीथिंग। पढ़ा रहे हो रिफ्लेक्ट कर रहा है, दूसरों को तो पढ़ा नहीं सकता, ट्रांसमिटिविटी तो वैसे भी नहीं आ सकती उसमें, एब्जॉर्ब बेचारा कर नहीं पा रहा, सारा जो भी पढ़ाया जा रहा है रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो यह है परफेक्ट रिफ्लेक्टर, परफेक्ट रिफ्लेक्टर, ठीक है, परफेक्ट रिफ्लेक्टर। तो ब्लैक बॉडी था चतुर, सब कुछ समझता जा रहा है, समझता जा रहा है, किसी को कुछ नहीं पढ़ा रहा, ना रिफ्लेक्ट कर रहा है, समझ रहा है, समझ रहा है, समझ रहा है। अब आता है परफेक्ट ट्रांसमीटर। ये है रणछोड़ दास छाछड़, जो दूसरों को पास करवाते हैं क्योंकि इनकी ट्रांसमिटिविटी वन है। इनको पढ़ने वढ़ने की जरूरत नहीं होती है, क्लासेस क्लासेस करा तो करा, नहीं करा तो नहीं करा, सब आता है इनको। तो रिफ्लेक्ट तो करेंगे नहीं, एब्जॉर्ब भी नहीं कर रहे, लेकिन ट्रांसमिटिविटी इनकी वन है, कुछ भी पूछ लो खड़ाक से बता देंगे। तो ये पूरी बेटा थ्री इडियट्स मूवी चल रही है यहाँ पे, है ना, कुछ भी पूछ लो इनसे खड़ाक से आपको आंसर दे देंगे। तो इनकी ट्रांसमिटिविटी वन के बराबर है, ट्रांसमिट कर रहे हैं। This is called perfect transmitter, ठीक है, this is called perfect transmitter. एक और बॉडी के बारे में बता दूं मैं आपको, अगर ओपैक लिखा है कहीं पे, ओपैक लिखा है बेटा, ओपैक, तो ओपैक का मतलब होता है टाउ बराबर जीरो। जो ट्रांसमिट नहीं करता ना उसको ओपैक बोलते हैं। तो देखो ये भी ओपैक है, पहला वाला ये भी ओपैक है, टी बराबर जीरो है, ये भी ओपैक है, ये भी ओपैक है। ओपैक मतलब जो ट्रांसमिट नहीं करता है, जिसमें से हीट गुजर नहीं सकती है, ठीक है, यस, ठीक है, क्लासिक एग्जाम्पल है ना, समझ गया ना। चलिए, फील की गंगा बह गई ना, बस गंगा ही बहाने तो आते हैं हम लोग, है ना। जोत से जोत चलाते चलो, फील के गंगा बहाते चलो। चलो भाई आगे बढ़ो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अब है बेटा एमिसिव पावर। देखो ऐसा कहा जाता है कि जो भी बॉडी जीरो केल्विन के ऊपर है, देखो जीरो केल्विन पे वैसे भी पहुंचना नामुमकिन है, है ना, बहुत बहुत मुश्किल है जीरो केल्विन पे पहुंचना। जीरो केल्विन मतलब minus two seventy three degree Celsius. तो बोला गया कि जो भी बॉडी जीरो केल्विन के ऊपर है, क्या मैं जीरो केल्विन के ऊपर हूं? हाँ, बहुत ऊपर हूं। ये जो फोन रखा है जीरो केल्विन के ऊपर है, बहुत ऊपर है। ये बॉटल जीरो केल्विन के ऊपर है, बहुत ऊपर है। जीरो केल्विन तो बहुत लो टेम्परेचर है बेटा, माइनस टू सेवेंटी थ्री उतना लो है। तो सारी बॉडीज आसपास जो आप देख रहे हैं वो जीरो केल्विन के ऊपर ही है। बोला गया जो भी बॉडी जीरो केल्विन के ऊपर है, जीरो केल्विन के ऊपर है, वो हीट एमिट करती है। हाँ, मतलब ये बॉटल भी ना अभी हीट एमिट कर रहा है, गर्मी तो नहीं लग रही, लेकिन कर रहा है बेचारा, भले थोड़ा बहुत कर रहा है, इससे ज़्यादा मैं कर रहा हूँ, इसको मेरी वजह से गर्मी लग रही होगी क्योंकि ह्यूमन बॉडी जनरेट्स हीट है ना। तो ये बोल रहा होगा अरे छोड़ना भाई मेरे को गर्मी लग रही है, छोड़, चल छोड़ देते हैं, जाओ ऐश करो। तो बेसिकली वो भी बेचारा हीट एमिट कर रहा है, बट बहुत कम, बहुत कम, तो मेरे को उसकी हीट महसूस नहीं हो रही। मैं उससे ज़्यादा हीट मतलब एमिट कर रहा हूँ, उसको हीट महसूस हो रही होगी मेरी, है ना। हालांकि बेचारा बोल नहीं पाता है तो बता नहीं पा रहा है कि कितना गर्मी लग रही है उसको, हाई गर्मी हो रही है उसके साथ, है ना। ये रिमोट, ये भी अभी हीट एमिट कर रहा है, लेकिन मेरे को नहीं फील हो रहा क्योंकि बहुत कम हीट एमिट कर रहा है, ठीक है। तो यार ये एमिट कितना कर सकते हैं आप, वो किस चीज़ पे डिपेंड करता है? वो डिपेंड करता है आपके टेम्परेचर पे, आपके टेम्परेचर पे। तो emissive power of a black body is given by sigma T की पावर फोर। कितना आप हीट एमिट कर सकते हैं per unit area per unit time is called sigma T की पावर फोर। पहले तो आप पढ़ो एमिसिव पावर क्या होता है, ये जो ई है ना, पहले आप वो पढ़ो। तो बेटा ई का फॉर्मूला होता है, ई का जो फॉर्मूला होता है heat emitted upon area upon time, यानी कि heat emitted per unit area per unit time, समझ रहे हो? Heat emitted per unit area per unit time. इसकी यूनिट कौन बताएगा? देखो पहले तो यहाँ पे क्यूटी है, क्यूटी की यूनिट कितनी होती है बेटा? What. QT की यूनिट क्या होती है? वॉट. और वॉट के अलावा नीचे मीटर स्क्वायर हो जाएगा, एरिया भी तो है, तो ये बनेगा वॉट पर मीटर स्क्वायर। चमका, क्यूटी का वॉट और एरिया का मीटर स्क्वायर, तो वॉट पर मीटर स्क्वायर, ठीक है, ये इसकी यूनिट है। This is called emissive power. एक बात बताओ, अगर एक बॉडी है जो निकालती है 600 जूल, ठीक है, 600 जूल एक मिनट में, एक मिनट में 600 जूल, और इसका एरिया है बेटा वन मीटर स्क्वायर, तो बताओ उसकी एमिसिव पावर कितनी हो जाएगी? निकालो, मुँह क्या देख रहे हो, निकालो। एमिसिव पावर बराबर Q upon area into time. Q कितना है? 600, एरिया कितना है? Area 1 metre square. Time कितना है? 1 मिनट, लेकिन यहां पे 1 मत लिख देना, सेकंड में लिखेंगे आप, 1 मत लिख देना यहाँ पे। हाँ सर लो 1 मिनट, 600 आ गया सर आंसर। नहीं बेटा, यहाँ पे आप लिखोगे 60, एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं, है ना। तो ये देखो दोनों कैंसिल हो गए, आपका आंसर आ जाएगा 10 वॉट पर मीटर स्क्वायर, ठीक है ना, 10 वॉट पर मीटर स्क्वायर। अभी देखो एक और क्वेश्चन देता हूं मैं आपको जो प्रीवियस ईयर में आ चुका है। बोला गया कि एक क्यूब है यहां पे, ठीक है बेटा, एक क्यूब है। क्यूब जो है 6000 जूल बाहर निकाल रहा है, 6000 जूल, ठीक है, पर सेकंड मान लो, एक सेकंड में, टाइम है एक सेकंड। इसके किसी भी एक सरफेस का एरिया है 10 मीटर स्क्वायर, एक सरफेस का एरिया है 10 मीटर स्क्वायर। तो बताओ एमिसिव पावर कितना, एमिसिव पावर कितना? एमिसिव पावर हो जाएगा Q upon area into time, है ना। टाइम तो 1 सेकेंड है, ये 6000 जूल हो गया अपॉन टाइम तो 1 हो गया। बताओ कितना आ रहा है, बताओ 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 कितना आ रहा है, एरिया कितना रखोगे, एरिया कितना रखोगे, कम ऑन। कोई बोल रहा है 100, कोई बोल रहा है 600। एरिया आप रखेंगे 10 मल्टीप्लाइड बाय 6। सर ये क्या हुआ सर, मल्टीप्लाइड बाय 6 क्यों बेटा? क्यूब के एक सरफेस का एरिया 10 है, एक सरफेस का, एक साइड का एरिया 10 है। ऐसे कितने साइड्स होते हैं क्यूब के पास? 6। तो 6 से मल्टीप्लाई कौन करेगा? हम ही तो करेंगे, समझ रहे हो? क्यूब का एक सरफेस का एरिया 10 है, ऐसे 6 साइड्स होते हैं, तो 6 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और टाइम तो चलो 1 है, तो टाइम तो 1 हो गया। तो आपका आंसर आएगा 6000 डिवाइडेड बाई 60, 100 वाट पर मीटर स्क्वायर। जिन्होंने 100 बोला था उनके लिए तालियां, गुड जॉब, तुमने ये मिस नहीं किया कि भाई क्यूब के पास 6 सरफेसेस हैं, ये तो एक सरफेस का एरिया है 10 तो है ना। तो तुम लोग इतरा लो बेटा। और जिन्होंने 600 बोला, आपने 6000 बाई 10 कर लिया, आप थोड़ा थोड़ा शर्मा लो ऐसे, ठीक है, बनता है थोड़ा सा शर्माना तो बनता है। तो एमिसिव पावर क्लियर हो गया बेटा, कितना हीट एमिट कर रही है कोई body per unit area per unit time, Q upon A into time, ठीक है। अब आप इसका एमिसिव पावर बता सकते हो क्या? अगर एरिया पता है तो बता सकते हो, है ना, एरिया पता होना चाहिए, कितना हीट निकाल रहा है वो पता होना चाहिए, तो निकाल लोगे आप। लेकिन स्टीफन बोल्ट्जमैन दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने एमिसिव पावर का फॉर्मूला टेम्परेचर के फॉर्मेट में दिया। उन्होंने बोला कि अगर बॉडी ब्लैक है, मान लो, अगर कैसी बॉडी है भाई, ब्लैक बॉडी है, तो एमिसिव पावर टेम्परेचर के साथ उसका क्या रिलेशन है, सिग्मा टी की पावर में 4।
Sigma is a constant बेटा, sigma is called Stefan's constant. इसकी वैल्यू याद करना बहुत आसान है, सिग्मा की एक फिक्स्ड वैल्यू है, ठीक है ना। इसकी वैल्यू होती है 5.67 इंटू टेन की पावर में माइनस एट। देखो 5678, 5678 कितना आसान है याद करना, 5.67 10 की पावर माइनस एट, है ना। ऐसे आप सिग्मा की वैल्यू को याद कर सकते हो। तो emissive power of black body is given by sigma T की पावर में 4। और ये भी बोला गया कि ब्लैक बॉडी का एमिसिव पावर मैक्सिमम होता है, emissive power is maximum for a black body. मतलब समझे बेटा तुम, ब्लैक बॉडी एमिट भी मैक्सिमम कर सकता है और एब्जॉर्ब भी मैक्सिमम कर सकता है। पढ़ा था ना अभी, एब्जॉर्प्टिविटी 1 होती है ब्लैक बॉडी की, मतलब मैक्सिमम एब्जॉर्ब कर सकता है, बहुत एब्जॉर्ब कर सकता है, बहुत एब्जॉर्ब कर सकता है। तो एमिट भी मैक्सिमम कर सकता है वो, है ना, निकाल भी सकता है बहुत मैक्सिमम, ठीक है। एमिट भी वो मैक्सिमम कर सकता है। Emissive power of a black body is maximum, ठीक है। चलिए इतना हो गया क्या, थोड़ा सा थ्योरी चलेगा अभी, है ना, बस 5-7 मिनट और अभी थ्योरी थोड़ा सा चलेगा, उसके बाद अपन फिर थोड़ा सा न्यूमेरिकल्स में आ जाएँगे। तो थोड़ा सा बेयर विथ मी, है ना, बी विथ मी, और थोड़ा सा काम चला लेना, हल्का फुल्का थ्योरी है अभी। ब्लैक बॉडी का एमिसिव पावर का फॉर्मूला क्लियर हो गया आपको, सिग्मा इंटू टी की पावर में 4। तो सर ब्लैक बॉडी का तो आपने बता दिया, एक सेकेंड ना, छींक आ रही है, सॉरी बच्चों, बिना बताए छींक आ गई, कॉल भी नहीं किया उसने पहले। <laughs> आगे बढ़े, thank you thank you thank you, आप लोग गॉड ब्लेस you लिख रहे हैं, थैंक यू सो मच। आगे बढ़े, देखो ब्लैक बॉडी का तो मैंने बता दिया सिग्मा टी की पावर 4। अगर बॉडी नॉन ब्लैक हुआ, if the body is non black, तो नॉन ब्लैक का हो जाता है ई टाइम्स सिग्मा टी की पावर 4, ई टाइम्स सिग्मा टी की पावर 4। और ई को बोलते हैं बेटा एमिसिविटी, ये याद रखना पड़ेगा, ठीक है ना, ये सब याद रखना पड़ेगा जो मैं पढ़ा रहा हूं। बताओ ब्लैक बॉडी का एमिसिव पावर कितना, सिग्मा टी की power 4, that's it. Non black हुआ तो कितना, ई टाइम्स सिग्मा टी की पावर 4। और ई क्या है बेटा, एमिसिविटी, और एमिसिविटी की वैल्यू हमेशा लेस देन 1 होती है, क्योंकि एमिसिव पावर नॉन ब्लैक का कम ही तो होगा, ब्लैक बॉडी का मैक्सिमम है ना, ब्लैक बॉडी का मैक्सिमम है ना बेटा, तो नॉन ब्लैक का तो कम ही होगा ना, यस, ठीक है। एमिसिविटी का एक फॉर्मूला भी है, देखो वो फॉर्मूला क्या है। Emissivity E is defined as emissive power of non black body Emissive power of what? Non black body divided by emissive power of black body. आप चाहो तो उसको चेक कर सकते हो, ई आता है कि नहीं आता। देखो नॉन ब्लैक के लिए एमिसिव पावर का फॉर्मूला क्या है? ई सिग्मा टी की पावर फोर, यही है ना बेटा फॉर्मूला, ई सिग्मा टी की पावर फोर। क्रॉस चेक करवा रहा हूं मैं। अपॉन ब्लैक बॉडी का एमिसिव पावर क्या है? सिग्मा टी की पावर फोर। कैंसिल करोगे तो क्या बचेगा? ई ही तो बचेगा। कैंसिल करोगे तो क्या बचेगा? ई ही तो बचेगा। तो ये क्रॉस चेक करने के लिए था कि फॉर्मूला सही पढ़ा रहे हैं सर आपको, है ना, गलत नहीं पढ़ा रहे हैं, सही पढ़ा रहे हैं। एमिसिविटी बराबर emissive power of a non black body upon emissive power of a black body. ये जो दो तीन फॉर्मूले और थोड़ी सी थ्योरी मैंने आपको पिछले पाँच सात मिनट में पढ़ाई है बेटा, ये याद हो गई कि आपको एक बार रिवाइज करवा दूं क्या मैं आपको, है ना। देखो रिवाइज करवा देता हूं। एमिसिव पावर का डेफिनेशन होता है बेटा heat upon area upon time, Q upon area upon time. इसमें मैंने आपको दो तीन क्वेश्चंस करवा दिए। Emissive power down, Q upon A into time. अब एमिसिव पावर का टेम्परेचर के साथ क्या रिलेशन है? सिग्मा टी की पावर फोर अगर ब्लैक बॉडी है, और ई टाइम्स सिग्मा टी की पावर फोर अगर नॉन ब्लैक बॉडी है। ई क्या है? एमिसिविटी। ई क्या है बेटा? एमिसिविटी। इसकी वैल्यू लेस देन वन होती है। एमिसिविटी का फॉर्मूला क्या है? Emissive power of non black upon emissive power of black body. ये थ्योरी याद रखना, इससे डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। जैसे कि, जैसे कि कैसा क्वेश्चन बनता है सर, देखो मैं बताता हूं। मान लो emissive power of non black body आपको गिवन है 600 वॉट पर मीटर स्क्वायर, और emissive power of black body आपको गिवन है 1000 वॉट पर मीटर स्क्वायर। बताओ तो एमिसिविटी कितनी हो जाएगी? एमिसिविटी कितनी हो जाएगी? तो इसका ratio emissive power of non black upon emissive power of black, यानी कि 600 हो गया नॉन ब्लैक का और 1000 हो गया ब्लैक का। लो भाई 0.6। तो लिटरली ऐसे सवाल देखे गए हैं आपके एग्जाम में, ठीक है, कि एमिसिविटी निकालो। अच्छा, अब मैं आपसे बोलता हूं एमिसिविटी ऑफ ब्लैक बॉडी निकालो। अगर ब्लैक बॉडी है तो उसकी एमिसिविटी कितनी होगी बताओ? वन, क्योंकि ब्लैक के लिए ऊपर भी ब्लैक रखोगे नीचे भी ब्लैक रखोगे, है ना, ऊपर भी ब्लैक आ जाएगा नीचे भी ब्लैक आ जाएगा, तो वन ही तो आ जाएगा ना। तो emissivity of black body is always one. Even absorptivity of black body is equal to one. देखिए emissivity and absorptivity are one and one, और एमिसिविटी बराबर एब्जॉर्प्टिविटी होता है, this is called Kirchhoff's law.
थ्योरी चल रही है भाई, बढ़िया, एक एक पॉइंट एक एक सही तरीके से सही समय पे बता रहा हूं मैं आपको, है ना। देख लीजिए एमिसिविटी बराबर एब्जॉर्प्टिविटी आया कि नहीं आया भाई, वन आया कि नहीं आया, दोनों के दोनों, है ना, दोनों के दोनों वन आया ब्लैक बॉडी के लिए। तो किरचॉफ लॉ कहता है कि at thermal equilibrium emissivity and absorptivity are equal at thermal equilibrium, है ना, एट थर्मल इक्विलिब्रियम। तो कल जब आप प्रैक्टिस सेशन पे आओगे और इससे रिलेटेड क्वेश्चन दिखेगा ना बेटा, तो हंड्रेड परसेंट सही होना चाहिए। एमिसिविटी से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे कल जब आप आओगे तो, है ना, इन्हीं सब टॉपिक्स पे क्वेश्चन बनेगा कल, ठीक है, और आसान आसान सा बनेगा, टेंशन मत लेना। बोल रहा है a black body at a temperature of इतना radiates heat at a rate of इतना, एट अ टेम्परेचर इतना the rate of heat radiated will be. करोगे ट्राई? पहले क्वेश्चन को समझो। बोल रहा है 227 डिग्री सेल्सियस पे इतना एमिसिव पावर है। ये एमिसिव पावर ही तो है, heat upon area into time है। देखो हीट का कैलोरी हो गया अपॉन एरिया सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया और सेकेंड हो गया, यूनिट बस चेंज है, है तो एमिसिव पावर। तो एमिसिव पावर 227 डिग्री पे इतना है, तो बताइए एमिसिव पावर 727 डिग्री पे कितना होगा। एमिसिव पावर 227 डिग्री सेल्सियस पे इतना है, तो एमिसिव पावर 727 पे कितना होगा? 80 होगा, 60 होगा, 112 होगा या फिर 50 होगा। क्या आंसर आ रहा है बताओ तो बेटा। सिंपल कैलकुलेशन है और कुछ नहीं है। क्या आंसर आ रहा है? कल प्रैक्टिस 2 बजे है ना, कल प्रैक्टिस का वही टाइम रहेगा बेटा, 2 बजे। आज 9:30 बजे था क्योंकि हमें एक मीटिंग में जाना है, है ना। आपका सेशन एंड करके मैं तुरंत भागूंगा अभी। आपका सेशन जैसे मैंने एंड किया तुरंत भागने वाला हूं मैं। कुछ बच्चे सी कह रहे हैं, कुछ बच्चे डी कह रहे हैं। आओ सॉल्व किया जाए, देखते हैं सही आंसर क्या है। सही आंसर है डी। कैसे भाई? देखो, emissive power is equal to sigma T की पावर में 4, है ना। यानी कि ऐसा लिख सकते हैं क्या, E two by E one बराबर सिग्मा टी टू की power four upon sigma T one की पावर 4। हाँ, E is proportional to T. और बेटा सिग्मा और सिग्मा तो कैंसिल ही हो जाएंगे, है ना, सिग्मा और सिग्मा तो निकल लिए, कैंसिल ही हो गए। तो आपको मिलेगा E two by E one बराबर T two by T one की पावर में 4।
E two by E one बराबर T two by T one power में फोर। अब देखो गलती से भी टी टू टी वन को यहाँ पे डिग्री सेल्सियस में मत रख देना, यहाँ पे मत करना ये गलती बेटा, यहाँ पे डिफरेंस नहीं है, यहाँ पे डिवीजन है, केल्विन में रखना पड़ेगा। 227 को केल्विन में कन्वर्ट कर लो, 273 ऐड कर दो आप इसमें, तो 227 है ना, 73 ऐड किया तो 300 हो गया, और 200 और ऐड किया तो ये 500 हो जाएगा, ठीक है, 500। और इसमें देखो कितना हो जाएगा, 727 में 273 ऐड करके देखो बेटा, तो 727 में 73 ऐड किया तो 800 हो गया, 800 में 200 और ऐड किया तो ये 1000 हो गया। तो फाइनल टेम्परेचर है यानी कि टी टू है 1000 और टी वन है बेटा 500, इसकी पावर में 4। यहाँ पे आ गया E two by E one, E one कितना गिवन है 7, देखो ई वन जो है 7 आपको गिवन है ना, तो आपका आंसर देखो क्या आ जाएगा, ई टू बराबर सेवन टाइम्स ये कितना हो गया बेटा टू है ना, फाइव हंड्रेड टू जा थाउजेंड, और टू की पावर फोर कितना हो गया सिक्सटीन, तो seven into sixteen is the answer. और इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो वन वन टू आ जाएगा। फिनिश, क्या कहते हो, है ना, मतलब चैप्टर फिनिश नहीं हुआ है अभी, इतना भावुक मत होना, टॉपिक फिनिश है ना। एमिसिव पावर पे क्वेश्चन मैंने आपको करा दिया, डन एंड डस्टेड है बेटा, yes no problem at all. चलिए आगे बढ़ते हैं, आइए किरचॉफ लॉ मैंने बता ही दिया आपको, स्टेटमेंट यहाँ पे लिखा हुआ है, बाद में पढ़ लीजिएगा, बट ये बोलता है कि थर्मल इक्विलिब्रियम पे ई बराबर ए होता है, एमिसिविटी बराबर एब्जॉर्प्टिविटी होता है, ठीक है, ई बराबर ए होता है। अगला टॉपिक, बस दो ही टॉपिक्स अब बच गए हैं, एक वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ बच गया है और एक न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग बच गया है, बस दो टॉपिक्स हैं, दोनों को करा के मैं आपकी क्लास छोड़ दूंगा, ठीक है ना। थोड़ा सा पानी पी लेते हैं, आइए फिर इसको कंटिन्यू करते हैं। वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ, हेडिंग डाल लो, वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ, ठीक है, वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ। सबसे पहले तो ये जो ग्राफ आप यहां पे देख रहे हैं ये एक्सपेरिमेंट्स करके आया है, हमको ये ग्राफ याद रखना है बेटा, ठीक है। क्या कहता है ये ग्राफ, देखो किसके किसके बीच में है। इधर है स्पेक्ट्रल एनर्जी डेंसिटी, आप स्पेक्ट्रल एनर्जी कह लीजिए सीधा सीधा, ठीक है, एनर्जी कह लीजिए, और यहां पे है वेवलेंथ। तो ये ग्राफ बनाया गया है, इस तरफ स्पेक्ट्रल एनर्जी डेंसिटी एनर्जी कह लीजिए आप सीधा, और इधर आप कह लीजिए वेवलेंथ, ठीक है। जब ये ग्राफ बनाया गया किसी एक टेम्परेचर पे, तो ये ग्राफ कुछ ऐसा आया, ये डुग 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 और फिर ये डुग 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 नीचे गया, एक हम्प आता है फिर नीचे जाता है, ठीक है। ये हम्प आया फिर नीचे गया। ये किसी टेम्परेचर टी वन पे देखा गया कि ऐसा है। तो बेटा ये जो हम्प है ये क्या बता रहा है? हम्प बता रहा है कि यहां पे मैक्सिमम एनर्जी मिल रही है, और जिस वेवलेंथ पे ये हो रहा है ना उसको कहते हैं लैम्डा मैक्स। <laughs> जिस वेवलेंथ पे पीक एनर्जी मिलती है, पीक स्पेक्ट्रल एनर्जी डेंसिटी मिलती है जिस वेवलेंथ पे, उसको लैम्डा मैक्स कहते हैं। अदरवाइज बच्चों को जनरली क्या लगता है, सर लैम्डा मैक्स बोल रहा है ना तो मैक्सिमम वेवलेंथ ना सर, तो ये लैम्डा है ना सर, मैक्सिमम तो इधर कहीं होगा ना लैम्डा मैक्सिमम। नहीं बेटा, लैम्डा मैक्स का मतलब है वो पॉइंट जहां पे एनर्जी मैक्सिमम मिल रहा है। लैम्डा मैक्स का मतलब है वो लैम्डा जहां पे एनर्जी मैक्सिमम मिल रहा है, ठीक है। तो ये बोल दिया लैम्डा मैक्स वन, टी वन पे। अब लोगों ने क्या किया, यही ग्राफ बनाया टी टू पे, हायर टेम्परेचर पे। तो जब हायर टेम्परेचर पे इसी ग्राफ को बनाया गया ना, तो देखा गया कि ये हम्प थोड़ा पीछे आ गया। ये टी टू है बेटा, T two is greater than T one, higher temperature पे बना रहे हैं, हायर टेम्परेचर पे, हायर टेम्परेचर पे बनाया तो देखा कि हम्प यहां पे आया, यानी कि लैम्डा मैक्स की वैल्यू कम हो गई। हाँ, टेम्परेचर बढ़ा है, टेम्परेचर की वैल्यू बढ़ी है, लेकिन लैम्डा मैक्स पीछे खिसक गया है, यानी कि टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं हम लोग, लेकिन जो लैम्डा मैक्स है जिस पे एनर्जी मैक्सिमम मिलती है, यानी कि जो पीक पॉइंट है, पीक पॉइंट वो पीछे चलता जाता है। यानी कि एक चीज बढ़ती है, एक चीज कम होती जाती है। तो वीन्स ने एक डिस्प्लेसमेंट लॉ बनाया कि भाई पक्का lambda max into T constant है, क्योंकि ऐसे वेरिएशन में जब एक चीज बढ़ेगी तो दूसरी चीज कम हो जाएगी, है ना। एक चीज को आप बढ़ाओगे दूसरी चीज अपने आप कम हो जाएगी। तो लैम्डा मैक्स इंटू टी बराबर constant is the Wien's displacement law. ये अपने को याद रखना है। और देखो मैं इस ग्राफ में और अच्छे से समझा देता हूं कि जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाते हैं ना, पीक देखो कैसे पीछे भागता जाता है, है ना। देखो यहाँ पे टेम्परेचर 3500 केल्विन है, पहले थोड़ा जूम कर लो, चलो 3500 केल्विन है बेटा, तो पीक कहाँ पे आया, यहाँ कहीं पे आया देखो। फिर देखो 4000 केल्विन हो गया, बड़ा टेम्परेचर, ठीक है, बड़ा टेम्परेचर, इसका पीक यहाँ पे आया था, इसका पीक देखो पीछे आ रहा है थोड़ा कम। 4500 पे देखो पीक और पीछे आ रहा है बेटा, उसके ऊपर देखो पीक और थोड़ा पीछे जा रहा है, है ना।
तो जो पीक वाला लैम्डा है, यानी कि वो लैम्डा जहां पे एनर्जी मैक्सिमम मिलती है, वो पीछे खिसकता जाता है जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाते जाते हो। तो भाई सिंपल सी बात, टेम्परेचर बढ़ेगा तो लैम्डा मैक्स कम होगा। और लॉ क्या है, लॉ लॉ कहता है भाई लैम्डा मैक्स इंटू टी बराबर कांस्टेंट, ठीक है, लैम्डा मैक्स इंटू टी बराबर कांस्टेंट। अगर बेटा मैं एक ग्राफ बनाऊं, यहां पे रखूं लैम्डा मैक्स, यहां पे रखूं टी, क्या आप बता सकते हैं कैसा ग्राफ बनेगा ये? अच्छा बुरा मत बोलिएगा, कैसा मतलब इसका वेरिएशन कैसा होगा। इधर लैम्डा मैक्स है, इधर टी है, किस टाइप का वेरिएशन बनेगा? रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ऐसा। This is called rectangular hyperbola. PV बराबर कांस्टेंट, एक्स वाई बराबर कांस्टेंट है ये। ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया, एक्स वाई बराबर कांस्टेंट है बेटा। और एक्स वाई बराबर कांस्टेंट का ग्राफ ऐसा बनता है। देखो एक चीज बढ़ रही है तो दूसरी चीज कम हो रही है, टेम्परेचर बढ़ रहा है तो लैम्डा कम हो रहा है। ये स्ट्रेट लाइन नहीं है, इसको स्ट्रेट लाइन समझने की गलती मत करना। कई बच्चे इसको स्ट्रेट लाइन समझ बैठते हैं कि सर प्रोपोर्शनल है। प्रोपोर्शनल नहीं है बेटा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है बल्कि, क्योंकि लैम्डा मैक्स बराबर कांस्टेंट अपॉन टेम्परेचर होगा। ये ये टी जो है इधर चला जाएगा तो कांस्टेंट अपॉन टेम्परेचर होगा। तो कल को अगर तुमसे ये सवाल पूछ लिया जाए कि बताओ वीन्स लॉ में लैम्डा मैक्स और टी का क्या वेरिएशन होता है, तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, जो कि ऐसा सा दिखाई देता है, ठीक है। तो कल की क्लास में इस पे भर भर के क्वेश्चंस होंगे, तैयार रहिएगा। थ्योरी मैंने करवा दिया। लास्ट टॉपिक पे आते हैं बेटा आज का, जो कि है न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग, ठीक है। देखो न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, पहले मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूं। ये आया था 2021 में। क्या बोलता है देखो, एक कप ऑफ कॉफी है, कूल हो जाता है 90 से 80 टी टाइम में, सराउंडिंग का टेम्परेचर 20 है, आसपास के सराउंडिंग का टेम्परेचर 20 है। तो देखो 90 से 80 तक जाने में कितना टाइम लगा, टी टाइम लगा। तो पूछता है बताइए 80 से 60 जाने में कितना टाइम लगेगा। 90 से 80 जाने में टी टाइम लगा, तो 80 से 60 टेम्परेचर जाने में कितना टाइम लगेगा। तो ऑप्शन है five by thirteen T, thirteen by ten T, thirteen by five T. कैसे सॉल्व होता है मैं आपको समझाता हूं, ठीक है। देखो आपको हमेशा ऐसा गिवन रहेगा बेटा कि टेम्परेचर कुछ टी वन था, ठीक, बाद में टी टू हो गया और उसको होने में टी टाइम लगा, और जो सराउंडिंग है उसको टी इन्फिनिटी बोलते हैं, उसका टेम्परेचर टी इन्फिनिटी है। ये गिवन रहता है हमेशा, ठीक है, कि टी वन था, टी टू हो गया, टी टाइम लगा और T infinity is the surrounding temperature.
तो बेटा जो लॉ है ना वो क्या कहता है, देखो लॉ कहता है, जो फॉर्मूला है, फॉर्मूला कहता है T one minus T two divided by time is equal to K times, K is a constant जिसकी जरूरत कभी नहीं पड़ती है। देखना अभी कैसे कैंसिल हो जाता है वो, के टाइम्स यहां पे बेटा टी एवरेज, टी एवरेज कैसे निकालोगे, T one plus T two by two, सही तो बोल रहा हूं। टी एवरेज कैसे निकालोगे, T one plus T two by two से, है ना। तो T average minus T infinity, ये फॉर्मूला है बेटा। T one minus T two divided by time बराबर K times T average minus T infinity. एक बार फिर लिखता हूं देखो, फिर से फॉर्मूला लिख रहा हूं देखो, ताकि आपको याद हो जाए। T one minus T two divided by time taken बराबर K times T average minus T infinity. चमका है ना? कल कौन से चैप्टर का प्रैक्टिस है पूछ रहे हो? इसी का तो प्रैक्टिस होगा जो आज पढ़ा रहा हूं। और कल वैसे जो पढ़ाऊंगा चैप्टर यूट्यूब पे वो केटीजी होगा, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस, ठीक है। हाँ पहले इसको तो खत्म करो, आ जाओ। अब देखो बेटा इस फॉर्मूले को लगाते कैसे हैं। क्या बोला 2021 वाले सवाल में कि ये 90 से 80 कूल होता है टी टाइम में और सराउंडिंग का टेम्परेचर है 20। तो देखो मैं फॉर्मूला कैसे लगाऊंगा ना, 90 से 80 तो टी वन के जगह पे आप डालेंगे 90, टी टू के जगह पे आप डालेंगे 80, टाइम कितना लगा है, टी टाइम लगा है। तो 90 से 80 जाने में टी टाइम लगा है, बराबर के को के ही छोड़ दो। अब बताओ बेटा 90 और 80 का एवरेज कितना आएगा? 90 और 80 के बीच में क्या आता है, 85। डायरेक्ट एवरेज निकाल दिया मैंने 85, है ना भाई। 80 और 90 के बीच में क्या आता है, 85। तो 85 इज द एवरेज। आप चाहो तो ऐसे कर लो यार, 90 प्लस 80 डिवाइडेड बाई 2 कर लो, वही आएगा, 85 ही तो आएगा। या फिर बीच की वैल्यू देख लो कि 90 और 80 के बीच में क्या है, तो 85 है बीच में, है ना, तो 85 आ गया। माइनस सराउंडिंग टेम्परेचर कितना गिवन है प्यारे बच्चों, सर सराउंडिंग गिवन है 20, तो सराउंडिंग की जगह पे आ गया 20। लगाना आया फॉर्मूला सभी को, देख लो एक बार, कोई डाउट है तो बताओ, और नहीं है तो स्वैग सैल्यूट बनाओ, कमान फटाफट। T one minus T two upon time बराबर K times T average minus T infinity. तो टी वन के जगह पे इनिशियल टेम्परेचर, टी टू के जगह पे फाइनल टेम्परेचर अपॉन टाइम। यहाँ पे आ गया आपका के, टी एवरेज हो गया इन दोनों के बीच का average value that is 85 minus T infinity हो गया 20, है ना, बहुत बढ़िया।
अब बेटा उसने बोला कि बताओ 80 से 60 जाने में कितना टाइम लगेगा। तो 80 से 60 में दोबारा वही फॉर्मूला लगाओ आप, तो आप लिखोगे 80 माइनस 60 अपॉन टाइम कितना, तो उसको टी डैश लिख लो, नया टाइम, नया टाइम कितना लग रहा है 80 से 60 जाने में, उसको टी डैश लिख लो, टी टू भी लिख सकते हो, जो लिखना का मन करे, टी टू मामा लिख लो, चलो जो तुम्हारा मन करे, के तो के ही रहेगा बेटा। अब बताओ इनका एवरेज कितना, 80 और 60 के बीच में क्या आता है, 70, तो इनका एवरेज आ जाएगा 70 माइनस सराउंडिंग तो 20 ही है। ऐसे करके दो इक्वेशन बनाने होते हैं, ऐसे करके आपको दो इक्वेशंस बनाने होते हैं, ठीक है। अब दोनों को डिवाइड कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। मैं पूरा करके बताऊंगा, टेंशन मत लो, बट इक्वेशन बनाना आया क्या आपको? पहले बोला 90 से 80 जाना है टी टाइम में, तो हम 90 से 80 गए, ये देखो 90 से 80 गए टी टाइम में, बराबर के टाइम्स इन दोनों का एवरेज निकाला 85 आया, माइनस टी सराउंडिंग। फिर वो बोल रहा है 80 से 60 जाना है, तो 80 से 60 गए, टी डैश टाइम में गए मान लो, यहाँ पे के आ गया, यहाँ पे उसका एवरेज आ गया इन दोनों का, और माइनस टी सराउंडिंग। अब देखो मैं सॉल्व करके देता हूं आपको, है ना। देखो बेटा इसको सॉल्व करो कितना आएगा, 90 माइनस 80 हो जाएगा 10, 10 बाई टी बराबर के टाइम्स ये कितना आ जाएगा बेटा, 85 माइनस 20 65, ठीक है सर। इसमें देखो कितना आएगा, 80 माइनस 60 20 अपॉन टी डैश बराबर के टाइम्स 70 माइनस 20 कितना है बेटा, 50। दोनों को आप डिवाइड कर दो ऐसे, दोनों को डिवाइड कर दो, के और के तो कैंसिल हो जाएंगे, मैंने बोला था ना के की जरूरत ही नहीं पड़ती है, के की जरूरत ही नहीं पड़ती है, के और के तो कैंसिल हो जाते हैं। अब दिस डिवाइडेड बाय दिस करोगे तो क्या मिलेगा, 10 by T into T dash by twenty मिल जाएगा, है ना, उल्टा हो गया मल्टीप्लाई हो जाएगा। दिस डिवाइडेड बाय दिस करोगे तो ये उल्टा हो गया मल्टीप्लाई हो जाएगा इसके साथ। इतना मैथ्स तो आता है भैया सभी को, बराबर। इसको कैंसिल करो 65 और 50, तो ये 5 से कैंसिल हो जाएगा 13 टाइम्स, ये हो जाएगा 10 टाइम्स, तो ऊपर बचा 13 नीचे बचा 10। और देखो क्या क्या कैंसिल हो रहा है बेटा, तो ये 10 से ये 20 कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बचेगा 2, 2 से ये 10 कैंसिल हो जाएगा, बचेगा 5। देखो टी डैश आ रहा है 13 बाई फाइव इंटू टी। सियावर रामचंद्र की जय, गेम ओवर। समझ गए, समझ गए बेटा, ऐसे करना होता है इसको सॉल्व, है ना। तो this is how you solve Newton's law of cooling वाले क्वेश्चंस। एक होमवर्क रहेगा आज आपका न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग का ही, मुझे इसका आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। सेशन एंड होने के बाद कमेंट बॉक्स खुल जाएगा, आंसर बताइएगा। देखिए surrounding temperature T infinity 25 given है, ठीक है। बोल रहा है 12 मिनट में 80 से 70 पे आ गया वो, 80 से 70 पे आ गया 12 मिनट में। तो बताओ कितना टाइम लगेगा 70 से 60 जाने में, 70 से 60 जाने में कितना टाइम लगेगा, ये आपको बताना है, ठीक है। ये आपका होमवर्क रहेगा। एक आखिरी चीज पढ़ा देता हूं, कूलिंग ग्राफ।
जो ये कूलिंग का ग्राफ बनता है ना बेटा, ये एक्सपोनेंशियल बनता है। यहाँ पे टेम्परेचर है, यहाँ पे टाइम है, ये ग्राफ कुछ इस प्रकार से बनता है ऐसे, बिल्कुल वैसा जैसा रेडियो एक्टिव डिके का बनता था, है ना। टेम्परेचर ऐसे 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 कम होता जाता है। शुरू में इसका स्लोप काफ़ी तेज होता है तो काफ़ी तेज कूलिंग होती है, बाद में जो स्लोप है वो कम हो जाता है, बाद में रेट ऑफ कूलिंग कम हो जाता है। तो आप बोल सकते हैं rate of cooling decreases as time increases. देख रहे हो, रेट ऑफ कूलिंग मतलब स्लोप, यहाँ पे बहुत तेज स्लोप है तो रेट ऑफ कूलिंग अच्छा है, बाद में धीरे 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 रेट ऑफ कूलिंग कम हो जाता है। जब आपको एक स्टील के ग्लास में गर्मा गर्म मिल्क दिया जाता है तो आप क्या करते हो, एक बर्तन में रख देते हो उसको ताकि वो ठंडा हो जाए, बर्तन में पानी लेते हो उसमें अंदर डाल देते हो, तो शुरू में बढ़िया कूलिंग मिलती है, लेकिन फिर कूलिंग मिलना बंद हो जाती है तो आप वो पानी बदल देते हैं, राइट। वही चीज़ यहाँ पे हो रही है, शुरू में बढ़िया कूलिंग, बाद में धीरे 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 कम कूलिंग होने लग जाती है, ठीक है। तो कूलिंग ग्राफ ये है, इसको आप याद रखिएगा। आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है once the session is ended, है ना। चलिए बेटा, तो I hope you have enjoyed the class, right. आपको एक बहुत बढ़िया सरप्राइज देना था, एक बहुत बड़ा न्यूज़ देना था, और वो न्यूज़ क्या है मैं आपको बताता हूँ बेटा। बहुत बड़ा न्यूज़ है, बहुत ही बिग न्यूज़ है, क्लास छोड़ के मत जाना, सुन लेना एक बार बस, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपके लिए, बहुत काम की चीज़ है। तो हम लोग एक बैच लेके आ रहे हैं जिसका नाम है सारांश, जिसका स्टार्टिंग प्राइस कितना पता है? Only two four double nine, only two four double nine, पच्चीस सौ रुपए में बैच, पच्चीस सौ रुपए में आपको बेटा बैच मिल रहा है। यहाँ पे गरिमा मैम पढ़ाएंगी, मैं पढ़ाऊंगा, गार्गी मैम होंगी, आनंद मनी सर होंगे, नितेश देवनानी सर होंगे, रितु रट्टेवाल मैम होंगी, उज्जवल पीयूष सर होंगे। मतलब ग्रेटेस्ट टीम आपको मिल रही है सिर्फ पच्चीस सौ रुपए में। तो स्टार्ट डेट है बेटा इसका ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर, ठीक है। सेल्फ पेस्ड यहाँ पे लर्निंग मिलेगी आपको, अपने पेस पे आराम से लर्न करिए। असाइनमेंट्स मिलेंगे, लेक्चर्स नोट्स मिलेंगे एवरी वीडियो लेक्चर में। Access recorded classes by India top educators, आप रिकॉर्डेड क्लासेस एक्सेस कर पाएंगे इंडिया के टॉप एजुकेटर्स का। और बेटा जो कोड लगाना है वो आपको लगाना है जी जी लाइव, ठीक है। इसके अलावा महासंग्राम बैच तो आप जानते ही हैं, आ, आ चुका है, है ना। चलिए, तो अभी एक वैलिड ऑफर भी आपको चल रहा है, फोर मंथ के सब्सक्रिप्शन में वन मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको फ्री दिया जा रहा है बेटा, और ये ऑफर वैलिड है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर तक, ठीक है। अनअकैडमी सेंटर बेटा चंडीगढ़ में ओपन हो रहा है तेईस दिसंबर को। अगर आप चंडीगढ़ या उसके आसपास रहते हैं तो जाइए और एंजॉय करिए ओपनिंग ऑफ चंडीगढ़ सेंटर। चलो गाइस, तो आज के लिए इतना ही। आपको मिल जाएगा ये पीडीएफ मेरे टेलीग्राम पे। कल मिलते हैं प्रैक्टिस के साथ और चार बजे काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के साथ। तब तक के लिए bye, have a nice day, see you soon, bye bye.